स्वागत है आप सभी का Competition Community के यूट्यूब प्लेटफॉर्म में। आज हम यहाँ पर SSC, cgl और CHSL के यूट्यूब कोर्स में percentage के पार्ट टू जो टॉपिक है इसमें हम देखने वाले क्वेश्चंस। ठीक है, क्वेश्चंस हम देखेंगे। पार्ट वन में मैंने आपको सारे कॉन्सेप्ट्स बता के रखे थे, तो अब हम इस वीडियो के अंदर जो देखने वाले वो है questions related to the concept जो कि हमने पिछले वीडियो में देखा था। ठीक है, बहुत ही धीरे-धीरे करके मैंने आपको कॉन्सेप्ट समझाया, लेकिन जब अब क्वेश्चंस डिस्कस करने की बारी है तो थोड़ा सा मैं यहाँ पर स्पीड बढ़ाऊंगा, हालांकि आपको सारी चीजें समझ में आएगी, इस चीज का मैं ध्यान रखूंगा। ठीक है, चलिए, और आज वेडनेसडे है तो पिछले हफ्ते का जो प्रैक्टिस शीट है उसका आंसर की आपको आज प्रोवाइड हो जाएगा, लेक्चर का पीडीएफ भी आपको प्रोवाइड हो जाएगा। दोनों चीजें आपको कहां मिलना है तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे जाना है, वहां पे Competition Community के वेबसाइट पे आपको दोनों चीजें मिल जाएगी। ठीक है, और साथ ही साथ अगर आप इस चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं, क्योंकि बेस्ट क्वालिटी कंटेंट के साथ आपका फ्री में यहां पर प्रिपरेशन हो रहा है, तो उसका फायदा आप उठाइए। सारे नोटिफिकेशंस आपको टाइमली मिलते रहे। और अगर नोटिफिकेशन नहीं भी मिल रहा है तो ध्यान रखिए कि हर दिन बारह बजे दोपहर को और साथ ही साथ शाम को पांच बजे, ठीक है, मंडे टू फ्राइडे आपको लेक्चर्स प्रोवाइड हो रहे हैं, यानी डेली बेसिस पे दो लेक्चर्स। ठीक है, बारह बजे वाले शिफ्ट में maths या रीजनिंग में से एक लेक्चर आपको प्रोवाइड कराया जा रहा है और इवनिंग वाले शिफ्ट में इंग्लिश और जीएस में से आपको लेक्चर्स प्रोवाइड हो रहे हैं। ठीक है, तो बेस्ट प्रिपरेशन आपका यहाँ पर चल रहा है SSC, CGL and CHSL exam के साथ। तो चलिए अब यहाँ पर स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो सेशंस को। जैसे कि मैंने आपको बताया कि आज हम क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं, तो let's begin. Question number sixteen तक हो गया था, सत्रह नंबर का सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर है, आइए इसको सॉल्व करेंगे। दिया हुआ है the income of A is twelve percent more than that of B and the income of C is seventy two percent less than the sum of the incomes of A and B, then income of C is what percentage less than that of income of A. ठीक है, ए की आय जो है बी के तुलना में बारह प्रतिशत अधिक है और सी की आय जो है वो ए बी के आय के योग में बहत्तर प्रतिशत कम है। तो आपको बताना है सी की आय जो है ए की आय का कितना प्रतिशत कम होगी, ये बताना है। तो यहां पर आपको एक दूसरे से के तुलना में दी हुई है और साथ में आपको percentage वैल्यू निकालना है। तो percentage वैल्यू जब भी निकालने की बारी होती है तो आपको एक चीज समझना होगा कि कभी भी percentage वैल्यू जब निकालना है तो प्रारंभिक मूल्य और अंतिम मूल्य का अगर रेशियो हमने चेंज नहीं किया तो percentage में कोई चेंज नहीं आता। तो इसी चीज का हम यहां पर फायदा उठाएंगे। ए जो है बी से कितना ज्यादा है तो बारह percentage ज्यादा है। तो अगर मैं इसको सौ मान लूं तो कहीं ना कहीं ए जो है एक सौ बारह हो जाएगा, क्योंकि ये इससे ट्वेल्व परसेंट ज्यादा था। हमने इस बारह परसेंट ज्यादा को पिछले वाले क्लास में देखा है कि कैसे इसको एक्सप्रेस कर सकते हैं। मैंने पांच तरीके बताए थे, जिसमें से एक तरीका यह है कि बी को सौ लिया जाए तो ए जो है कहीं ना कहीं एक सौ बारह हो जाएगा। सी के बारे में कहा गया कि सी जो है वो सेवेंटी टू परसेंट कम है किससे, तो sum of income of A and B से। तो यहां से सी के बारे में एक इंफॉर्मेशन ये मिल रहा है कि सी की इनकम जो है वो ए और बी के कंबाइंड इनकम से सेवेंटी टू परसेंट कम है। तो ए और बी की कंबाइंड इनकम कितनी है आप खुद ही बताएंगे, तो एक सौ बारह प्लस एक सौ करने पर यहां पर 212 आएगा। ये क्या है, तो ए और बी की कंबाइंड इनकम है। इससे 72% कम, इससे 72 यानी 72% कम करने का मतलब कितना कर देना, अट्ठासी, 28% कर देना, मतलब कि सी की इनकम इतनी है कह सकते हैं। अब आपको बताना है यहां पर सी की आय ए की आय से कितना प्रतिशत कम है, सी की आय जो है वो ए की आय से कितना परसेंट कम है। मैंने आपको ये पिछले वाले क्लास में बताया कि कभी भी percentage इंक्रीज या percentage डिक्रीज बनाना है तो इनिशियल वैल्यू और फाइनल वैल्यू। यहाँ इनिशियल वैल्यू क्या है, ए है, क्योंकि ए के रेफरेंस में आपको निकालना है कि सी कितना कम है, तो ए के रेफरेंस में बात यहाँ पे होगी। बस आपको ये बताना है कि ए की आय से कितना कम है। तो आइए इसको सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। अब देखिए 28 देखते साथ ये समझ में आता है कि कहीं ना कहीं 28 को हम 4 गुना करेंगे तो ये 4 से कटेगा, ठीक है। और इस 4 से मैं इसे काटूं तो कहीं ना कहीं यहां पर 5 बार कटेगा ये 5 टाइम्स, फिर 12 आ रहा है तो 53 आ रहा है। मतलब सी रेशियो ए जो है इस 100 को दूसरे तरफ भेज देंगे तो ये 100 बनेगा और सी का वैल्यू आ जाएगा कहीं ना कहीं 53। अब आप बताइए कितना कम है, 100 में अगर ये 47 कम है तो इसी को हम percentage भी कहेंगे, क्योंकि 100 में कितना कम होता है उसी को हम प्रतिशत कहते हैं। या, या फिर ऐसा भी हो सकता था कि अगर ये पूरी तरह से ना कटे तो कुछ ना कुछ यहाँ वैल्यू आता है, वहां पे आप percentage डिक्रीज का यानी कितने प्रतिशत कम है उसका फॉर्मूला लगाकर भी आप निकाल सकते हैं। बट क्योंकि यहाँ पर ए जो है कहीं ना कहीं 100 बन गया तो आपको ये पता चल गया कि ये 47 कम है 100 में, और 100 में जितना कम है उतने का ही percentage value. C is the correct answer. I hope यह पहला सवाल आपको समझ में आया होगा आज के क्लास का। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, यहां दिया हुआ है the income of A is 50% more than B. If the income of A is increased by 40% and income of B is increased by 90%, then find the percentage increase in their combined income. इस सवाल को दो तरीके से कर सकते हैं, एक वेटेड एवरेज के तरीके से भी आप कर सकते हैं डिविएशन यूज करके, वो भी मैं आपको बताऊंगा। दूसरा हम यहाँ पर percentage के जरिए भी इसको सॉल्व कर सकते हैं। देखिए ए की ए और बी की आय में ए की आय जो है बी की आय से 50% अधिक है। यदि ए की आय को 40% वृद्धि हुई और बी की आय में 90% की वृद्धि हुई तो संयुक्त आय में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई ये बताना है। जैसे कि देखिए ए है एक पर्सन, पहला पर्सन है ए, दूसरा पर्सन है बी। ए की आय जो है बी से कितना ज्यादा है तो आप कहेंगे 50% ज्यादा, यानी कि यहां पर मैं यहां पर अगर इसे 100 मानूं तो दूसरा वाला वैल्यू कहीं ना कहीं 150 हो जाएगा। यहां तक बात क्लियर है। अब बोल रहा है कि ए को हम 40% बढ़ाते हैं, मतलब इस वैल्यू को हमें क्या करना है तो 40% बढ़ाना है। दूसरे वैल्यू को क्या करना है तो दूसरे वैल्यू को हमें 90% बढ़ाना है। तो ओवरऑल कितना बढ़ेगा ये हमसे पूछा जा रहा है। तो देखिए ओवरऑल कितना है, अगर मैं ओवरऑल की बात करूं तो इन दोनों को जोड़ने पर कहीं ना कहीं जो वैल्यू आएगा वो है 250, यानी ओवरऑल ए प्लस बी का जो वैल्यू है, ए प्लस बी का वैल्यू कहीं ना कहीं 250 है। अगर मैं यहां पर 40% बढ़ा रहा हूं, 40% किसका बढ़ रहा है तो 150 का, मतलब यहां से जो वैल्यू बढ़ा वो 40% किसका है तो 150 का है, ठीक है। मतलब कि कहीं ना कहीं 50 से काटने पर यहां 2, यहां पे 3 आएगा, तीन दो से काटने पर यहां 20 आएगा, मतलब यहां से जो वैल्यू बढ़ रही है वो कहीं ना कहीं 60 की बढ़ रही है। इधर से अगर देखा जाए तो 90% अगर 90 percentage 100 का बढ़ाओगे यानी कहीं ना कहीं आप यहाँ पे 90 बढ़ाने की बात कर रहे हैं। अब टोटल यदि हम देखें तो कहीं ना कहीं यहाँ 90 बढ़ा, यहाँ 60 बढ़ा, मतलब ए और बी में जो कंबाइंड इंक्रीज है, कंबाइंड जो इंक्रीज हुआ ए और बी में वो कितना है, 60 प्लस 90 यानी कि 150। तो अगर percentage इंक्रीज निकालना है तो मैंने आपको बताया है percentage इंक्रीज कैसे निकलता है, जो वैल्यू इंक्रीज हुआ डिवाइडेड बाय जो इनिशियल वैल्यू है मल्टीप्लाइड बाय 100, क्योंकि ये चीज 100 में कैलकुलेट होता है। तो अगर इन दोनों जीरोस को काट दिया जाए, ठीक है, 25 से 100 को काटेंगे चार बार, 4 इंटू फिफ्टीन जो है कहीं ना कहीं 60 percentage आपका इंक्रीज होगा। तो ये हो गया आपका percentage का सॉल्यूशन। लेकिन आपको मैंने जैसे कि बताया कि मैं इसको एवरेज से भी सॉल्व करूंगा, तो हर चीज मैंने इसी तरीके से सीक्वेंस में अरेंज किया है कि सारी चीजें कनेक्ट रहे। जो चीज मैंने पिछले बार क-, आपको पढ़ाया है वो कहीं ना कहीं आगे रेफरेंस होगा, इसलिए मैंने सारी चीजें, अ, आपको अरेंज करके पढ़ाया है। अब देखिए 50% इंक्रीज, अ, जो है, अब देखिए इसको मैं आपको डिविएशन से बताता हूँ कैसे सॉल्व होगा, यानी कि वेटेड एवरेज से। ए और बी के क्वांटिटी के यदि मैं बात करूं तो ए जो है 50% ज्यादा है। 50% का मतलब क्या, 50% का मतलब है आधा। आधे का मतलब यह है कि बी अगर मैं यहां पर 2 मानूं, बी को मैं 2 मानूं, तो कहीं ना कहीं ए जो है वो 3 होगा। अब ए में हमने कितना बढ़ाया और बी में कितना बढ़ाया, ए में मैंने बढ़ाया 40% का और बी में मैंने बढ़ाया कितना, तो बी में बढ़ाया मैंने 90% का। अब आपको मैंने एवरेज में एक बात बता के रखा है कि अलग-अलग क्वांटिटी पे जब अलग-अलग एवरेज लगता है तो वहां वेटेड एवरेज लगा सकते हो या कहीं ना कहीं डिविएशन भी यूज किया जा सकता है। अब percentage जो है कहीं ना कहीं आपके जिस क्वांटिटी पे लग रहा है वो एवरेज का काम करता है और जो क्वांटिटी पे लग रहा है वो कहीं ना कहीं क्वांटिटी का एवरेज काम करता है। ये भी मैंने आपको वेटेड एवरेज में बताया। तो इस तरीके के सवाल में ही तो वेटेड एवरेज लगाना है। अब देखिए यहां से वेटेड एवरेज से यदि मैं सॉल्व करूं तो कहीं ना कहीं हमारा जो एवरेज है वो कहीं ना कहीं 40%, अगर मैं एज्यूम कर लेता हूं 40 इज द एवरेज, लेकिन आप देखेंगे यहां पर प्लस का 50 भी है और प्लस का 50 दो वैल्यूज में है, तो ऊपर यहां न्यूमरेटर में आ जाएगा 50 मल्टीप्लाइड बाय 2 डिवाइडेड बाय ये जो एक्स्ट्रा निकला 40 में वो पूरे के पूरे 3 और 2 यानी कि 5 में बंटने वाला है, तो यहाँ पे 5 से एक बार डिवाइड भी करना होगा। 5 से यदि मैं काटूं तो 10 आ रहा है, मतलब कहीं ना कहीं 40 प्लस 20 बराबर कितना है 60%। बताइए कितना सेकेंड लगेगा इसको सॉल्व करने के लिए। अगर आपको वेटेड एवरेज पता है तो आप इस सवाल को और तेजी से सॉल्व कर सकते हैं। प्रतिशत तो है अपने में, ये इसका शॉर्ट ट्रिक भी हो गया। एवरेज कहीं कहीं पे बहुत जा-, सारी जगह पे अलग-अलग प्रॉब्लम्स पे लगता है, खासतौर से percentage वाले टॉपिक्स पे, इसलिए मैंने पहले एवरेज कवर कराया था। अब उसी चीज को मैं यहां पर percentage में भी बता रहा हूं कि इस तरीके से भी इसको सॉल्व किया जा सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पर, ए की इनकम बी से 20% ज्यादा है तो how much percent B's income is less than that of A. A की इनकम 20% ज्यादा है किससे, बी के इनकम से। तो ए और बी, इसके बारे में क्या है कि ए की इनकम जो है इससे ट्वेंटी percentage ज्यादा है। ट्वेंटी percentage का मतलब आप सब जानते हैं वन बाय फाइव होता है। कहने का मतलब अगर ये पांच यूनिट है, डिनोमिनेटर को यहां पर इनिशियल वैल्यू में दे देंगे तो फाइनल वैल्यू जो है वो उससे एक ज्यादा होगा, यानी कि यहां पर छह हो जाएगा। अब आपसे ये पूछा जा रहा है कि बी की आय ए से कितना कम है, मतलब अब जब रिवर्स बात कर रहा है तो अब इनिशियल वैल्यू और, अ, फाइनल वैल्यू उल्टा हो जाते हैं। मतलब अब ये इनिशियल वैल्यू का काम करेगा यानी प्रारंभिक मूल्य का, और ये जो है ये आपका अंतिम वैल्यू का काम करेगा यानी फाइनल वैल्यू का काम करेगा। अब यहां से आपसे पूछ रहा है कितना percentage कम है, तो percentage डिक्रीज के फॉर्मूले में आप सब जानते हैं initial value minus final value, यानी कि कितने का डिक्रीज हुआ वन का, और किसमें डिक्रीज हुआ तो ये इनिशियल वैल्यू में यानी कि छह में मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड। और एक बटे छह का प्रतिशत मान आप सब लोग जानते हैं ये होता है sixteen two by three percentage, इसको भी हमने पिछले वीडियो में पढ़ा हुआ है, सिक्सटीन दो बटा तीन प्रतिशत। ठीक, चलिए आशा करता हूं ये आसान सा सवाल आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है, इस प्रकार का सवाल मैंने पिछले वीडियो में भी लिया था, तो यहां पर एक तरीके से आपका रिवीजन हुआ होगा यहाँ पे। चलिए अगला सवाल देखते हैं। If the numerator of a fraction is increased by thirty percentage and the denominator is decreased by twenty percentage, the fraction will become five by two of the original, five, five by two, find the original fraction. यानी किसी भिन्न को हम क्या कर रहे हैं, किसी भिन्न के मान में इसके अंश को तीस प्रतिशत की वृद्धि करते हैं और हर को हम बीस प्रतिशत की कमी देते हैं, तो फिर यहां पर यह भिन्न जो है पांच बटा दो हो जाता है। आपको निकालना है कि मूल भिन्न क्या है। तो मान लेते हैं कि x बटा y, x बटा y जो है ये मूल भिन्न है। इसके न्यूमरेटर को यानी कि अंश को तीस प्रतिशत से बढ़ाया, जब भी आप किसी वैल्यू को तीस प्रतिशत बढ़ाते हैं तो ये मान अपना एक सौ तीस प्रतिशत हो जाता है, क्योंकि अपने आप में कोई भी संख्या सौ प्रतिशत होती है। इसको तीस प्रतिशत बढ़ाने का मतलब एक सौ तीस प्रतिशत कर देना, और साथ में यदि बीस प्रतिशत आप कम कर रहे हैं इसके हर को, अगर हर को बीस प्रतिशत कम कर रहे हैं मतलब सौ में बीस कम करोगे मतलब ये अब हो जाएगा अस्सी प्रतिशत का। और जब आप ये प्रक्रिया करते हैं तो ये भिन्न कितना बन जाता है, तो पांच बटे दो बन जाता है। अब बताइए आप यहां से कि ओरिजिनल भिन्न कितना था, तो सिंपल सी बात है, इसको कैलकुलेट ही करना है। प्रतिशत से प्रतिशत कट जाएगा, जीरो से जीरो कट जाएगा, दो से इस आठ को काटेंगे तो चार आएगा, मतलब x बटा y हुआ तो कितना हुआ, इस चार को उठा के इधर ले जाते हैं बीस आएगा, और ये तेरह नीचे आ जाएगा, तो कहीं ना कहीं बीस बटे तेरह जो है सवाल का सही उत्तर है। ए ऑप्शन जो है इस सवाल का उत्तर हो जाएगा, करेक्ट ऑप्शन। ठीक है, चलिए आशा करता हूं ये सवाल भी आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 21 नंबर का सवाल यहां पे दिया हुआ है, Renu own 66 two by three of the property, if 30% of the property that she owns is worth one lakh twenty five thousand, then 45% of the value of the property is. यानी कि देखिए रेनू के पास क्या है, 66 टू बटा थ्री प्रतिशत संपत्ति है, और साथ में यदि उसके पास जो मौजूद संपत्ति है उसका 30% जो है वो कहीं ना कहीं कितना है, तो एक लाख पच्चीस हजार है। तो संपत्ति के मूल्य का पैंतालीस प्रतिशत कितना है ये हमें निकालना है। तो देखिए संपत्ति जो भी है, मान लेते हैं कि x, x जो है ये पूरी संपत्ति है, इसमें से रेणु के पास कितना है तो sixty six two by three. अब आप खुद ही बताइए sixty six two by three का मतलब क्या हुआ। ये हम जानते हैं कि thirty three one by three percent जो है ये कहीं ना कहीं एक बटा तीन होता है। तो अगर मुझे sixty six two by three percent निकालना है, इसका मतलब क्या करना, इसका दो गुना करना, इसका दो गुना करने का मतलब इसका भी दो गुना करना, मतलब कहीं ना कहीं ये जो वैल्यू है वो कितना हो जाएगा तो टू बाय थ्री। मतलब पूरी संपत्ति का दो तिहाई भाग जो है वो किसके पास था तो रेणु के पास था। और रेणु के पास इसके तीस प्रतिशत, इसके तीस प्रतिशत का मान मतलब तीन बटा दस, ठीक है, तीस प्रतिशत मतलब थर्टी बाय हंड्रेड यानी तीन बटे दस भाग, इसका मान जो है वो हमको दिया हुआ है एक lakh, one lakh twenty five thousand, one lakh twenty five thousand इसका वैल्यू हमें दिया हुआ है। क्लियर, ये हो गया। अब यहां से हमें बोला गया कि आप बताइए कि पूरे संपत्ति का पैंतालीस प्रतिशत क्या है। तो पैंतालीस प्रतिशत निकालना आसान सी ही बात है, तीन से तीन में काट लेता हूं, दो से इसे काटूंगा तो पांच आएगा, तो पांच दूसरे तरफ जाएगा तो x का मान जो है वो कहीं ना कहीं six two five triple zero है, ये x का मान। सवाल में हमें क्या निकालना है तो इसका पैंतालीस परसेंट निकालना है, यानी forty five by hundred x हमें निकालना है। मतलब कहीं ना कहीं six two five triple zero में मुझे फोर्टी फाइव बटा सौ को मल्टीप्लाई करना है, तो दो जीरोस कट जाएंगे। अब ऑप्शन वो सही होगा कि जिसमें डेसिमल के बाद एक पांच आ रहा है, क्योंकि यहाँ एक डेसिमल है उसके बाद पांच और पांच है, तो यहां से आपको समझना होगा कि डी और ए तो एलिमिनेट हो गए। दूसरी बात आप यहाँ पे देख रहे हैं कि डिजिटल सम में कहीं ना कहीं यहाँ पर पांच प्लस चार नौ होता है, मतलब पूरे के पूरे का डिजिटल सम तो नौ आ रहा है। अब देखिए नौ किसमें है, अगर मैं इस दो और दो को जोड़ूं और पांच को जोड़ूं तो नौ होता है, यहाँ पे छह डिजिटल सम आ रहा है, ये उत्तर नहीं हो सकता। दूसरे वाले में देखेंगे डिजिटल सम एक और आठ नौ होता है, ये तो नौ बन गया डिजिटल सम। दो प्लस दो प्लस पांच यानी कि अगेन डिजिटल सम नौ है, मतलब यही उत्तर होगा। पूरा कैलकुलेशन की कोई जरूरत नहीं है, आप चाहें इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। बट डिजिटल सम जो कि मैंने आपको वीडियो नंबर वन पहला ही बेसिक कैलकुलेशन tricks में बता के रखा है, डिजिटल सम बहुत बढ़िया आपको यहाँ पर ऑप्शन एलिमिनेशन और कैलकुलेशन में हेल्प करता है। तो छह सौ, छह हजार दो सौ पचास को पैंतालीस से मल्टीप्लाई करने की आवश्यकता नहीं है, डायरेक्टली आप यहाँ पर यूनिट्स डिजिट और डिजिटल सम दोनों को मिलाकर डायरेक्टली आप ऑप्शन एलिमिनेट कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, सी सवाल का सही उत्तर। Fresh nuts contains 80% water, whereas dry nuts contain 50% water by weight. How much dry nuts can be obtained from 100 kgs of fresh nuts? बहुत ही सिंपल सा सवाल है और ये स्टैंडर्ड पैटर्न सवाल है। यहाँ पे दिया हुआ है ताजे अखरोट में कितना है, 80% पानी होता है, जबकि पूरे सूखे अखरोट में क्या है तो यहाँ पर कहीं ना कहीं आपके 50% पानी होती है। आपको बताया गया कि एक, अ, मतलब 100 केजी का कितना सूखा नट जो है मिल सकता है, आपको बताना है। यदि 100 केजी का ताजा नट है उसमें कहीं ना कहीं आपको सूखा नट कितना मिल सकता है ये बताना है।
देखिए एक चीज आपको समझना है कि बदल क्या रहा है, यहाँ पे पानी की मात्रा बदल रही है। फ्रेश नट में, फ्रेश नट जो है उसमें कहीं ना कहीं 80% जो है वो वाटर होता है, वाटर कंटेंट, और 20% जो है वो कहीं ना कहीं नट कंटेंट होता है, ठीक है। और अगर मैं ड्राई नट की बात करूं तो ड्राई नट में कहीं ना कहीं 50% यदि वाटर है तो बाकी बचा हुआ 50% जो है कहीं ना कहीं नट होगा। बात समझ में आ रही है? यानी कि आपको यह चीज समझना है कि फ्रेश नट और ड्राई नट में पानी की मात्रा कम होती है, क्योंकि आप उसको कहीं ना कहीं से गर्म करते हैं, हीट देते हैं। हीट देने से क्या होता है, वो सूखता है, सूखने से जो है पानी की मात्रा कहीं ना कहीं कम हो जाती है। अब कम होने पर जो नट कंटेंट है वो पहले जितना था वो भी बाद में उतना ही होता है। मतलब मैंने आपको रेशियो में भी ये चीज बताई है, हमेशा उस चीज पे ध्यान रखना है जो पहले और बाद में ना बदले। यहाँ पे नट कंटेंट नहीं बदल रहा है, मतलब मैं ये कह सकता हूं कि फ्रेश नट का 20% जो है वो ड्राई नट के 50% के बराबर है। एक लाइन में आप इसको सॉल्व कर सकते हैं कि फ्रेश नट का 20% जो है वो ड्राई नट के, ड्राई नट के 50% के बराबर है। बात समझ में आ गया? इस लाइन से आपका जो है सवाल सॉल्व हो जाएगा, क्योंकि यहां पर वाटर कंटेंट चेंज हो रहा है। इस फ्रेश नट में जितना यहां पर नट है, पानी यहां से बदलेगा, लेकिन नट जितना है उतना ही नट यहां पे रहेगा, जो कि यहां पे ड्राई नट के 50% के बराबर होगा। तो एक लाइन में हम ये लिख सकते हैं कि फ्रेश नट में अगर 80% पानी था तो आप क्या करेंगे, फ्रेश नट का 20% निकालेंगे, इतना नट था। ड्राई नट में यदि 50% वाटर था तो इसमें फिर बचा हुआ 50% नट होगा, मतलब फ्रेश नट का 20% बराबर ड्राई नट का 50%। अब यहां से डायरेक्टली आप इस चीज को मैंने समझाने के लिए आपको लिखा था, बस वैल्यू उसमें सब्स्टिट्यूट करिए कि आपके पास फ्रेश नट कितना है। हमने 100 केजी का फ्रेश नट लिया तो इधर पे 100 लिखेंगे और यहां पर 20% आएगा, 20%। ड्राई नट कितना निकालना है तो वो ड्राई नट डीएन लिख लेते हैं यहाँ पे, मल्टीप्लाइड बाय 50%, ठीक है। तो percentage से percentage कट गया, इसको सॉल्व कर लीजिए, परसेंट से परसेंट कट जाएगा। 50 का 2 गुना है ये, और 2 इंटू बीस करोगे तो कहीं ना कहीं ड्राई नट जो निकलेगा वो निकलेगा 40 केजी का, 40 केजी का। मतलब 100 नट, 100 केजी के आपके पास फ्रेश नट से जो आप ड्राई नट निकाल सकते हैं वो कहीं ना कहीं 40 केजी ही निकलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है यहाँ पे दिया हुआ ना, certain date India has a success rate of 40% against Pakistan in all the ODIs between the two countries. They won the next 30 ODIs in a row, in a row to India, and their success rate becomes 70%. Find the total number of ODIs played between the country. एक निश्चित तिथि पर भारत और पाकिस्तान के बीच खेले गए सभी एक दिवसीय मैचों में भारत की सफलता का दर जो थी वो 40% थी। भारत अगले 30 एक दिवसीय मैच जीत गई और कहीं ना कहीं उनकी सफलता की जो दर थी वो बढ़कर 70% हो गई। आपको बताना है तब दोनों दोनों के बीच में खेले गए एक दिवसीय मैचों की कुल संख्या क्या थी।
इस सवाल को करने के दो तरीके, एक एलिगेशन वाला अप्रोच है जो मैं आपको बताऊंगा यहां पर, बहुत ही तेजी से आप एलिगेशन से सॉल्व कर सकते हैं। लेकिन उसके पहले मैं आपको यहां, क्योंकि प्रतिशत हम डिस्कस कर रहे हैं तो मेरा ये फर्ज भी बनता है कि मैं आपको प्रतिशत से भी इसको सॉल्व करके बताऊं। तो देखिए, सबसे पहली बात मान लेते हैं कि भारत और पाकिस्तान के बीच में, भारत और पाकिस्तान के बीच में यदि एक्स मैच खेले गए थे तो भारत इसमें से 40% मैच जीतता है, 40% मैच ही जीतता है। अगले 30 मैच की बात करें तो अगले 30 मैच जैसे ही हो जाएंगे तो टोटल नंबर ऑफ मैच इनके बीच में हो जाएंगे x प्लस तीस, एक्स प्लस तीस। और जीतने वाले मैचों की संख्या की बात करें तो अभी तक मैच इतने जीते थे भारत ने, और भारत ने अगले 30 मैच एक साथ जीत गए, तो कहीं ना कहीं यहां पर टोटल 30 करने पर इतने मैचेस जीते होंगे, यानी पहले जो मैचेस थे उसका 40% भारत जीता था, अगले 30 मैचेस एक साथ जीत गया, तो अभी तक मैचेस जो हुए उसमें टोटल जो है भारत ने एक्स का 40% प्लस 30 मैच, इतने मैचेस जीत गया। लेकिन यहां पर अब जो कुल मैच है, कुल मैच कितने हैं एक्स प्लस 30, इसके 70% जो है अब सक्सेस रेट हो गया भारत का, मतलब अब जो कुल मैच है उसका 70% मैच जो है भारत जीता हुआ है। मतलब यहां से भी हम total number of won matches by India लिख रहे हैं, राइट हैंड साइड में भी total number of won matches लिख रहे हैं, तो कहीं ना कहीं दोनों बराबर होगा। बात समझ में आई? मैं ये कह रहा हूं पहले 40% जो है उतने मैचेस भारत जीता, इसमें 30 और मैच जीत गया, और अब कुल मैचेस जितने खेले उसके 70% मैच जो है भारत जीता हुआ है। चलिए, आशा करता हूं अब यहां पर आपको ये बातें समझ में आ गई होगी। यहां से यदि इसको सॉल्व करते हैं तो अगर मैं इसमें, अच्छा ये percentage है ना, तो percentage मतलब डिवाइड बाय 100 यहां पहले से है। चलिए इसको अगर सॉल्व करते हैं तो percentage यानी एक्स वाले टर्म को एक तरफ ले आते हैं, ये एक्स और ये वाले एक्स को, तो अगर मैं उस तरफ लेकर जाऊंगा तो 70x माइनस का 40x डिवाइडेड बाय 100 होगा, और ये जो 30 है, 30 वाले को एक तरफ रख, रख लें तो ये 30 में से माइनस का कितना हो जाएगा, माइनस का 30 इंटू सत्तर बटा सौ होगा, मतलब कहीं ना कहीं दोनों जीरोस को काटने के बाद ये बन जाएगा 21। ठीक है, तो सिंपल सी बात है कि यहां पर 30x हो गया, 70 माइनस 40 कितना हो गया, तो 30x, 30x बटा सौ जो है इसका मान कहीं ना कहीं 9 है। दो जीरोस कट गए, एक जीरो को यदि मैं यहां से काटूंगा, तीन को काटूंगा तो यहां पे 3 आ जाएगा, मतलब x का मान जो है कहीं ना कहीं 30 मैचेस का है, 30 मैचेस। यदि x 30 मैचेस है तो अभी कितने मैचेस खेले गए हैं भारत के बीच में और पाकिस्तान के बीच में? x मैच तो पहले खेले गए थे, इसमें 30 मैच और खेले गए, मतलब अब भारत और पाकिस्तान के बीच में 30 प्लस 30 मैच खेले हुए, 30 प्लस 30 मैचेस। और 30 प्लस 30 मैचेस खेलने के बाद कहीं ना कहीं यहां पर जो जीत की दर है वो अब, यानी कि टोटल मैचेस जो खेले गए वो कितने हैं, तो 60 है, 60 है। क्लियर है, ये वाला अप्रोच समझ में आ गया। अब मैं आपको यहां पर एलिगेशन भी बता देता हूं कि एलिगेशन से कैसे सॉल्व होता है, क्योंकि यहां पर भी आपके एलिगेशन लग जाएगा, क्योंकि अलग-अलग क्वांटिटी पे अलग-अलग percentage लग रहा है। यानी टोटल पहले क्वांटिटी जितने थे उसमें 40% का percentage लग रहा था, और जो 30 के 30 मैच भारत ने लाइन से जीते, उसने, उसमें जो भारत की सफलता की दर होगी, यानी जो एक्स्ट्रा 30% के 30% मैच जो भारत जीत गया, उसमें कहीं ना कहीं भारत की सफलता की दर 100% है। क्योंकि आप सोचिए, अगर यहाँ 30 मैच भारत जीत रहा है और खेले भी 30 मैच गए, तो इन 30 मैचों में भारत की जो सफलता की दर है वो क्या है, 100%। तो इससे आप एलिगेशन बहुत आराम से लगा सकते हैं, क्योंकि शुरुआती तौर पे भारत की सफलता की दर 40% थी, जो एक्स्ट्रा 30 मैचेस खेले गए उसमें भारत की सफलता की दर है 100%, और पूरे के पूरे मैचेस खेलने के बाद भारत की सफलता की जो दर है वो हो गई 30%। अब एलिगेशन कैसे लगाया जाता है, तो इन दोनों को माइनस करके, यानी कि राइट हैंड साइड वाले दोनों को माइनस करके लेफ्ट में लिखा जाता है, तो 100 और 70 का डिफरेंस 30 हुआ, तो यहां पर 30% आ जाएगा। साथ ही साथ इस 40 और 70 का जो डिफरेंस है वो भी 30 हुआ, तो ये राइट हैंड साइड में आप 30 लिख लेंगे। और मैचेस जो खेले गए, कहीं ना कहीं मैचेस जो खेले गए वो यहां पर 30 मैच खेले गए थे, 30 मैचेस, ठीक है। और कहीं ना कहीं आप देख रहे हैं कि यहां पर भी 30 है और मैच भी 30 है, मतलब 30 बराबर 30 हो गया, तो यहां पर वाले 30 जो है इसका इसका वैल्यू भी 30 होगा, मतलब कुल जो मैच खेले गए वो बाद में 30 खेले गए, पहले भी 30 खेले गए थे, दोनों को जोड़ देंगे तो कहीं ना कहीं 60 हो जाएगा। तो एलिगेशन से और तेजी से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है आपके स्क्रीन के ऊपर, यहां दिया हुआ है total number of mangoes and apples with a fruit seller is 7000, यानी कि कुछ मैंगोज है प्लस कुछ एप्पल्स है किसी फ्रूट सेलर के पास में, और टोटल जितने आम और सेब है उन दोनों का योगफल, कुल संख्याओं का योगफल दिया हुआ है 7000। यदि आम और सेब की संख्याओं को क्रमशः हम 14.9% और 12.4% की वृद्धि करते हैं तो कुल फलों की जो वृद्धि होती है वो 943 हो जाती है। आपको ज्ञात करना है कि उसके पास कितने आम है। देखिए यहां पर एक बार इंग्लिश में भी समझिए कि यहां पर टोटल जो मैंगोज प्लस एप्पल्स इतने थे, फिर बोल रहा है कि मैंगोज को हम बढ़ाते हैं 14.9% से और एप्पल्स को हम बढ़ा देते हैं 12.4% से, तो टोटल इंक्रीज कितना हुआ यहां पर 943 का हुआ। तो find the number of mangoes with him, यानी कि यहां पर अब हमें यह निकालना है कि मैंगोज जो टोटल है वो कितने हैं उस व्यक्ति के पास। देखिए ये जो सवाल है इसमें सॉल्व करने के तरीके बहुत सारे हैं, इसको भी आप एलिगेशन से भी सॉल्व कर सकते हैं, ठीक। एक और तरीका यह है कि आप इसको डिविएशन से सॉल्व करें। मैंगोज और एप्पल्स को जोड़ने पर टोटल कितना हो गया 7000। इसमें बोल रहा है कि यदि मैं मैंगोज को कितने से बढ़ाऊं तो 14.9% से बढ़ाया जाए, और एप्पल्स को कितने से बढ़ाया जाए, एप्पल को बढ़ाना है हम 12.4% से, तो ओवरऑल यहां पर जो बढ़ रहा है वो कितना बढ़ रहा है, 943 बढ़ रहा है। इतना ही है, एलिगेशन लगाएंगे सॉल्व हो जाएगा, क्योंकि 943 का बस आपको देखना है कि percentage वैल्यू कितना है। 7 से क्या ये वैल्यू कट रहा है, अगर मैं 7 से काटूं तो यहां कहीं ना कहीं 13 आएगा, आ, मतलब 91 से कटेगा, 91 से कटने के बाद 33, मतलब ये वैल्यू 7 से नहीं कट रहा, मतलब एलिगेशन लगाने जाओगे तो कहीं ना कहीं कैलकुलेटिव सवाल बन जाएगा, क्योंकि 7 इस नंबर को पूरी तरह से नहीं काट रहा है। तो ऐसे सवाल में करें तो क्या करें, देखिए इस सवाल में हम क्या करेंगे, थोड़ा सा डिविएशन के कॉन्सेप्ट से इसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे।
ये जो वैल्यू आपके सामने लिखा हुआ है 14.9, इसको मैं थोड़ा तोड़ने की कोशिश करता हूं कि 12.4 percentage प्लस 2.5 percentage, ऐसा तोड़ सकते हैं कि नहीं तोड़ सकते हैं? आपका जवाब होगा सर तोड़ सकते हैं, क्योंकि twelve point four, fourteen point nine में मैंने 12.4 percentage अलग लिख लिया और ढाई percentage अलग कर दिया, क्योंकि इन दोनों को जोड़ने पर कहीं ना कहीं इतना ही आता है, ठीक। तो अब मैं इस 14.9 को थोड़ी देर के लिए हटा देता हूं। अब इस चीज को समझने की कोशिश करिए आप लोग कि अगर यहां पर केवल 12.4 percentage का इंक्रीज होता और इसमें भी 12.4 percentage का इंक्रीज होता, तो ओवरऑल यहां पर 7000 में भी 12.4 percentage का इंक्रीज होना था कि नहीं। मैं ये कह रहा हूं कि इस 14.9 percentage के बजाय यहां पर भी 12.4 percentage का इंक्रीज, यहां पर भी 12.4 percentage का इंक्रीज, तो 7000 में भी 12.4 percentage का इंक्रीज होगा। तो 7000 का 12.4 percentage मतलब 12.4 बटा 100, दो जीरोस इसको काटने में चले जाएंगे, एक शून्य जो है कहीं ना कहीं डेसिमल को हटाएगा और इसका वैल्यू हो जाएगा 700 प्लस यहां पर 140 प्लस 28, मतलब कि 68, यहां पर 868 वैल्यू आ रहा है। मतलब जो टोटल वैल्यू बढ़ना था 7000 का ट्वेल्व, बारह दशमलव चार प्रतिशत जो है 868 है, टोटल वैल्यू इतना ही बढ़ना था। अगर हम इसका भी 12.4% और इसका भी 12.4% बढ़ाते, उस केस में ओवरऑल 7000 का इतना ही बढ़ता 12.4%। बट आप लोग देख रहे हैं यहां पर एक्स्ट्रा उससे थोड़ा ज्यादा बढ़ा है, तो कितना ज्यादा बढ़ा है वो देख लेते हैं। 868 माइनस करने पर यहाँ जो एक्स्ट्रा बढ़ रहा है वो कितना बढ़ा, यहाँ पे 5 आ जाएगा और ये 3 और, अ, 7 आ रहा है, मतलब 75 फ्रूट्स और ज्यादा बढ़े। अब आप खुद ही सोचिए कि 75 फ्रूट्स एक्स्ट्रा क्यों बढ़े, क्योंकि यहां पर आपका जो टोटल वैल्यू है मैंगो का जो बढ़ रहा है वो कहीं ना कहीं 14.9% बढ़ रहा है, मतलब कि आपका एक्स्ट्रा ढाई percentage और बढ़ रहा है मैंगो का। मतलब सिंपल से लाइन में हम ये लिख सकते हैं कि मैंगो का ढाई percentage, मैंगो का ढाई percentage किसके बराबर है, तो इसके बराबर है, ठीक, 2.5 percentage. 25 percentage का मतलब एक बटा चार होता है, तो ढाई percentage का वैल्यू एक बटा चालीस हो जाएगा। मतलब इस ढाई percentage की जगह मैं क्या लिख सकता हूं, वन बाय फोर्टी लिख सकते हैं, और इस वन बाय फोर्टी को दूसरे तरफ ले जाएंगे तो मैंगो का वैल्यू डायरेक्ट आ जाएगा चालीस मल्टीप्लाइड बाय पचहत्तर, सेवेंटी फाइव, ठीक है। तो कहीं ना कहीं 300 और 0 यानी कि 3000 जो है, 3000, ठीक है, इतने मैंगोज होंगे उसके पास, तो मैंगोज की संख्या 3000 है। आपसे एप्पल की संख्या पूछे कोई तो बता देना यहां पर कि यहां पर 4000 है, क्योंकि अगर टोटल यहां से मैंगोज 3000 है तो बचा हुआ 7000 में से बचा कितना, 4000 बचा, वो एप्पल्स की संख्या हो जाएगी, ठीक है। ये एक इंपॉर्टेंट पैटर्न ऑफ क्वेश्चन है, क्योंकि जब इस तरीके का सवाल आपके एग्जाम में आ जाता है तो हम सोचने पड़ जाते हैं कि इसको फटाफट कैसे करें। बहुत सारी चीजें मैंने यहाँ कैलकुलेशन के लिए बताया है एक्सप्लेनेशन के तौर पे, बट एक्चुअली देखा जाए तो सवाल आसान है। आपको बस यहाँ पर पेन ज्यादा नहीं चलाना, आपको बस ये देखना है, माइंड में कैलकुलेट करना है कि यहाँ पर 943 है, 12.4 percentage निकाल लेना इतना, और एक्स्ट्रा जो बचा 75 उसको इक्वेट कर देना ढाई percentage ऑफ मैंगो के, बस इतना ही हमें करना है। एक्सप्लेनेशन के लिए मैंने यहाँ बहुत सारी चीजें लिखी है और धीरे-धीरे करके समझाया ताकि सारी चीजें सबको समझ में आए। चलिए आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन के ऊपर, यहाँ दिया हुआ है a businessman imported laptops worth two lakh ten thousand, mobiles worth ten lakh and, uh, sorry 1 lakh है यहाँ पर, और television worth 1,50,000। He had to pay 10% duties on laptops, 8% on phone and 5% on television set as a special case. How much total duty in rupees he had to pay on the all the, uh, items that were as per the details. तो यहाँ देखिए क्या हो रहा है, यहाँ पर एक व्यापारी ने लैपटॉप का आयात किया जिसकी कीमत थी दो लाख एक दस हजार, मोबाइल फोन की कीमत 1 लाख और साथ में टेलीविजन सेटों की कीमत जो 1,50,000, इतने का वो आयात कर रहा है यानी कि इंपोर्ट कर रहा है। उसने लैपटॉप में 10%, फोन में कहीं ना कहीं 8 और टेलीविजन में 5% का शुल्क देना पड़ा। तो आपको बताना है उपयुक्त विवरण के अनुसार कुल कितना शुल्क रुपए में उसे देना पड़ा। यानी वैल्यूज यहाँ पे जरूरी है क्योंकि वैल्यूज में ही आंसर निकालना है, तो इस तरीके के सवाल में वैल्यू जो है वो आपको लिखना होता है। मतलब देखिए यहाँ लैपटॉप है, दूसरा क्या है तो मोबाइल फोन्स है, तीसरा क्या है तो टेलीविजन सेट्स है। लैपटॉप कितना है तो 2,10,000, मोबाइल फोन्स की यदि मैं बात करूं तो कहीं ना कहीं है दस हजार, एक लाख, ठीक। और टेलीविजन सेट की मैं बात करूं तो कहीं ना कहीं 1,50,000 है, 1,50,000, ठीक है। और यहां से यदि मैं बात करूं तो कितना कितना percentage लगा है इसमें वैल्यूज। सबसे पहली बात ड्यूटी लैपटॉप में इसका 10% लगा और मोबाइल फोन्स में इसका 8% और कहीं ना कहीं टेलीविजन में इसका 5% लगा हुआ है, ठीक है। तो तीनों का वैल्यूज आपको कैलकुलेट करना है। सबसे पहली बात 10% निकालना सबसे आसान होता है क्योंकि एक शून्य कम हो जाता है, मतलब इसका 10% यानी 21,000 लगा होगा इंपोर्ट। इसका 8% का मतलब क्या हुआ, percentage और दो जीरो हटा देंगे तो कहीं ना कहीं 8,000 यहाँ पर वैल्यू आएगा, इतना इंपोर्ट देना हुआ उसको मोबाइल फोन में। 5% का मतलब क्या है, पहले 10% निकालोगे इसका तो 15,000 आएगा, और ये तो 10% है तो 2 से बांटोगे तो 7,500 जो है कहीं ना कहीं इसका ड्यूटी लगेगा टेलीविजन में, मतलब 7,500 रुपया, इतना आपका टोटल हो गया टोटल ड्यूटीज। तो दो जीरो यहाँ पे लगा लेते हैं, यहाँ 5 आएगा, 8 प्लस 8 है ये क्योंकि 1 प्लस 7 भी 8 होता है तो 16, और यहाँ पे 3, मतलब कि ती-, 36,500 रुपया जो है टोटल इंपोर्ट देना पड़ रहा है। ए जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। आशा करता हूं ये सवाल भी आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए सिंपल सा सवाल, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला सवाल है आपके स्क्रीन के ऊपर, यहां दिया हुआ है when a number is increased by sixteen two by three percent then reduced by 343 then it is decreased by twenty eight four by seven percentage, the final value becomes ninety nine fifty, then find the initial value.
जब किसी संख्या को सोलह दो बटे तीन प्रतिशत से बढ़ाया जाता है, फिर इसमें हम क्या कर रहे हैं, थ्री फोर्टी थ्री से यानी कि तीन सौ तिरालीस से इसे कम कर रहे हैं, और फिर कह रहा है कि इसे अट्ठाईस चार बटे सात प्रतिशत से घटा दिया जाता है, तो संख्या जो निकल के आ रही है वो कितनी आ रही है, तो नाइनटी नाइन फिफ्टी आ रही है। तब संख्या का प्रारंभिक मूल्य क्या है ये हमें बताना है। देखिए जब भी किसी संख्या को बढ़ाना है और घटाना है, इसको मैंने आपको चार पांच तरीके से रिप्रेजेंट करने की बात बताई थी पिछले वीडियो में, जिसमें खास तौर से जब फ्रैक्शनल वैल्यू दिया हुआ है तो वहां पर आपको रेशियो ही यूज करना है, वही आपको सबसे तेज कैलकुलेशन करके देता है। तो जैसे ही आप देख रहे हैं यहां पर कुछ वैल्यूज, आपको क्या करना है, यहां पे दिख रहा है सोलह दो बटे तीन, सोलह दो बटे तीन प्रतिशत का मतलब क्या हुआ, सोलह दो बटे तीन प्रतिशत का मतलब होता है एक बटा छह, वन बाय सिक्स। मतलब कहीं ना कहीं जब इस नंबर को इंक्रीज किया गया इतने से, तो पहले अगर छह था तो अब इंक्रीज करने के बाद सात हो जाएगा। ये इनिशियल वैल्यू है और ये फाइनल वैल्यू है। बात समझ में आ रही है? प्रारंभिक मूल्य छह होता है और बढ़ाने का मतलब एक से बढ़ाना, तो यहां पर सात हो जाएगा। इसके बाद ऐसे लाइन खींच लेना, क्योंकि अब हमने क्या किया, इसमें माइनस थ्री फोर्टी थ्री किया, और जैसे ही माइनस थ्री फोर्टी थ्री किया तो अब वैल्यू जो आई उस वैल्यू में हमने फिर से इसको कम किया, कितने से, तो अट्ठाईस चार बटे सात प्रतिशत। आप लोग जानते हैं कि एक बटे सात जो होता है ये होता है चौदह दो बटे सात प्रतिशत, यही होता है। तो अगर मैं इसमें से दो बटे सात निकालने की कोशिश करूं तो यहां पर भी दुगना होगा, यानी कितना, अट्ठाईस चार बटे सात प्रतिशत। तो कहने का मतलब ये अट्ठाईस चार बटे सात प्रतिशत क्या है, तो सात अनुपात यानी कि दो बटे सात है। जब यहां पर हम इसको फिर से कम कर रहे हैं इससे, तो इनिशियल वैल्यू और फाइनल वैल्यू कहीं ना कहीं क्या होगा, इनिशियल वैल्यू सात हो जाएगा, दो से कम करने का मतलब दो से इसको कम करने के बाद वैल्यू पांच का हो जाएगा। क्लियर है, यहां तक बात समझ में आ गई। अब यहां से समझिए कि इस अंतिम मूल्य का, इस अंतिम मूल्य का मान हमें दिया हुआ है कितना, तो 950 दिया हुआ है, 950 यहां पर इसका वैल्यू दिया हुआ है, ठीक है, 950 इसका वैल्यू दिया हुआ है। अब डिक्रीज करने के बाद मतलब कहीं ना कहीं हमने इसमें कितना मल्टीप्लाई किया, तो 190 मल्टीप्लाई किया कि नहीं। अगर 5 में 190 मल्टीप्लाई हो रहा है तो इस 7 में भी 190 ही मल्टीप्लाई होना चाहिए, मतलब कहीं ना कहीं इसका जो वैल्यू आएगा वो आ जाएगा 063 और यहां पर 1330, ठीक है, ये इसका वैल्यू हो जाएगा इनिशियल वैल्यू, जो इसको अट्ठाईस चार बटे सात प्रतिशत से घटाने के पहले का वैल्यू था, ठीक है। इसके बाद फिर अगर यहां पर जो वैल्यू है, ये वैल्यू जो है इसमें हमने इतना माइनस करने के बाद ये निकाला था, मतलब यहां जो भी वैल्यू रहा होगा उसमें 343 माइनस करने के बाद ये वैल्यू आया होगा, तो ये वैल्यू कैसे निकलेगा, 1330 में 343 को जोड़ने से जो वैल्यू आएगा जो कि कितना है, तो 1673 है। मतलब कहीं ना कहीं ये जो 7 है इसका वैल्यू आ जाएगा 1673।
वन सिक्स सेवन थ्री, ठीक है। तो इसका वैल्यू मैं लिख लेता हूं वन सिक्स सेवन थ्री हो गया। अब ये सात का मान है, तो प्रारंभिक मूल्य कैसे निकलेगा? अगर सात बराबर इतना है तो छह बराबर कितना हो जाएगा, डिवाइडेड बाय सात मल्टीप्लाइड बाय छह, ठीक। बात समझ में आ रही है? मतलब कि यहां पर हमने थ्री फोर्टी थ्री जोड़ा तो वो वैल्यू आ गया जो पहले यहां पर था, और ये इसका फाइनल वैल्यू है। तो सात बराबर इतना है, एक बराबर कितना होगा, one six seven three divided by seven, ठीक है। और यहां पर मल्टीप्लाइड बाय फिर सिक्स करना होगा क्योंकि इनिशियल वैल्यू हमें निकालने को कहा गया। तो बताइए भाई कितना आ रहा है वैल्यू। अगर मैं इसे सात से काटने जाऊंगा तो कहीं ना कहीं दो बार कटेगा चौदह से, फिर ट्वेंटी सेवन आ रहा है तो ट्वेंटी सेवन आपका कट जाएगा कहीं ना कहीं तीन से इक्कीस बार, फिर सात छह आ रहा है तो सिक्सटी थ्री जाएगा नाइन से, तो two, two three nine multiplied by six करना है तो सिंगल यानी कि यूनिट डिजिट कहीं ना कहीं चार आना चाहिए। तो देखिए पूरा सॉल्व करना ही पड़ेगा। फिर फोर ज़ा फिफ्टी फोर और सिक्स ज़ा फिफ्टी फोर, फिर अट्ठारह प्लस इतना करोगे तो फिर से ट्वेंटी थ्री आएगा, बारह प्लस दो करोगे तो चौदह आएगा। मतलब कहीं ना कहीं वन फोर थ्री फोर जो है इसका सही उत्तर है A is the correct answer, ठीक है। आशा करता हूं ये वाला आपको क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया होगा। चलिए आगे बढ़ेंगे। इसके बाद यहां से अब जो सवाल मैं देखूंगा वो यहां पर examination, school, students, pass marks related सवाल है। परीक्षा, स्कूल, छात्र और पास अंक संबंधी जो प्रश्न होते हैं वो मैं यहां पर अभी लेने वाला हूं। ये इंपॉर्टेंट है, इसके रिलेटेड सवाल आपके एग्जाम में आ चुके हैं और आने भी आने की संभावना रखते हैं, ठीक है। पहला सवाल देखिए यहां दिया हुआ है, in an exam two fifty marks a student gets sixty marks, if she gets five more marks she would have attained passing percentage, what is the pass percentage. देखिए ढाई सौ अंक की किसी परीक्षा में एक छात्र ने क्या किया, साठ अंक लाए मिले, और अगर वो पांच अंक और उसने लाए होते तो कहीं ना कहीं वो उत्तीर्ण हो जाता। तो आपको निकालना उत्तीर्ण होने का प्रतिशत क्या है। कभी भी हम मार्क्स के परसेंट की वैल्यू निकालते हैं तो वो उसका रेफरेंस वैल्यू होता है मैक्सिमम मार्क्स का। तो मैक्सिमम मार्क्स आप देख रहे हैं यहां पर कितना है, तो मैक्सिमम मार्क्स है टू फिफ्टी। अगर आपको पास percentage निकालना है, पास percentage निकालना है तो ये सीधा सिंपल सी बात है कि जो पास मार्क्स हुआ, ठीक है, डिवाइडेड बाय जो मैक्सिमम मार्क्स है इसमें मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड, क्योंकि percentage हमेशा किसी चीज के रेफरेंस में निकलता है और यहां पर रेफरेंस हो जाएगा मैक्सिमम मार्क्स का। तो टोटल देखिए पास मार्क्स कैसे निकलेगा, साठ मार्क्स लाने के बाद अगर कोई स्टूडेंट पांच मार्क्स से फेल हो रहा है या फेल हो रही है तो इसका मतलब पास मार्क्स हो जाएगा साठ मार्क्स प्लस पांच मार्क्स, और ये टोटल मार्क्स आपका कितना है टू फिफ्टी, मल्टीप्लाइड बाय क्या करना होगा, हंड्रेड से मल्टीप्लाई करना होगा। तो कहीं ना कहीं ये जो वैल्यू है ये कितना हो गया, ये बन जाएगा सिक्सटी फाइव। अगर मैं इसे पच्चीस से काटूं तो नीचे दस आएगा, यहाँ पे चार बार आएगा, ठीक। अगर मैं इसे देखूं कि ये दो और पांच को गुणा करने से मिला है तो इसमें एक दो छुपा हुआ है जो इस चार को दो बार काटेगा, इसमें एक पांच भी छुपा हुआ है जो इस पैंसठ को तेरह बार काटेगा, मतलब तेरह मल्टीप्लाइड बाय दो करने पर ट्वेंटी सिक्स आ रहा है। मतलब इस एग्जाम्स का पासिंग percentage जो था वो कितना था, तो twenty six percentage is the correct answer. I hope ये सवाल आपको अच्छे से समझ में आया होगा। आगे बढ़ते हैं, इसके बाद अगला सवाल देखेंगे। तो एक चीज हम यहां जो सीख रहे हैं वो ये है कि percentage जो निकलता है वो हमेशा मैक्सिमम मार्क्स के रेफरेंस में।
In an examination, A obtained 10% more marks than B, B obtained 20% more marks than C, and C obtained 32% less marks than D. If A obtained 272 more marks than C, then find the marks obtained by B. तो इस सवाल में कुछ रिलेशन दिए हुए हैं वैल्यूज में और नंबर्स में, और आखिर में हमें क्या निकालना है, बी द्वारा प्राप्त किए गए अंक। ठीक है, प्रतिशत में क्या दिया हुआ है कि ए को बी के तुलना में 10% अधिक और बी को बी ने सी के तुलना में 20% अधिक अंक प्राप्त किए और सी ने डी के तुलना में 32% कम अंक प्राप्त किए। ए, ए ने सी से कितना अधिक लाया तो 272 ज्यादा लाया अंक, तो आपको लाना है बी द्वारा प्राप्त अंक कितने थे, ये आपको ज्ञात करने हैं। तो ए यहां पर है, बी यहां पर है, सी यहां पर है और डी यहां पर है। प्रतिशत की यदि मैं बात करूं तो यहां पर percentage के वाइज दिया हुआ है कि A got ten percentage more marks than B. अच्छा, तो यहां पर उल्टा बताया गया, तो ए को यहां पर बी से कितना ज्यादा मिला तो 10% ज्यादा मिला, पहला रिलेशन दिया हुआ है। और बी को 20% ज्यादा मिला सी से, तो यहां पर भी एरो रिवर्स होगा कि बी को सी से कितना ज्यादा मिला तो यहां पर अगेन 20% ज्यादा मिला। और सी के बारे में दिया हुआ है सी को डी से 32% ज्यादा मार्क्स मिला, तो इस एरो को उल्टा करना पड़ेगा कि डी से इसे 32% ज्यादा मार्क्स, अ, कम मार्क्स मिला हुआ है, तो माइनस है यहां पर, प्लस है ज्यादा ज्यादा। ठीक, अब इसमें एक और चीज बताया हुआ है कि ए और सी के मार्क्स का डिफरेंस आपको बताया गया। ए को यहां पर 272 ज्यादा मार्क्स मिला सी से, तो यहां पर ए को कितना ज्यादा मिला इससे, तो 272 ज्यादा मार्क्स मिला। अब देखिए इस सवाल को सॉल्व करने के तरीके बहुत सारे हैं। ठीक, मैं यहां पर इस डी वाले इंफॉर्मेशन का यूज करे बगैर ही सॉल्व करूंगा क्योंकि उसकी आवश्यकता ही नहीं है। आप खुद ही देखिए, आपके पास सी और ए का मार्क्स में डिफरेंस दिया हुआ है, बी और सी का percentage में वैल्यू रेफरेंस दिया हुआ है, और ए और बी के 10% का, यानी कि अगेन percentage में आपका यहां पर बैलेंस किया हुआ है। तो बताइए क्या इस डी और 32% की कोई आवश्यकता है? क्योंकि हमें फाइनली फाइंड क्या करना है कि बी को कितना मार्क्स मिला, तो कहीं ना कहीं इसकी कोई आवश्यकता नहीं है। अब मैंने आपको बहुत सारे तरीके रिप्रेजेंट करने के बताए हुए हैं, इसमें से सबसे बढ़िया तरीका यह होगा कि अगर मैं सी को, जो जिसके रेफरेंस में बातें चल रही है, इसको मैं 100 मान लेता हूं, ठीक, तो 20% बढ़ाने का मतलब यहां पर 120 हो जाएगा। ये इसका 10% बढ़ाना, इसका 10% बढ़ाना मतलब प्लस 12 करना, क्योंकि इसका 10% होता है 12 और 10% बढ़ाओगे तो कहीं ना कहीं ये बन जाएगा 132। अब आप खुद ही देखिए कि यहां पर जो वैल्यू बढ़ रही है वो कितने से बढ़ रही है, 100 से बढ़कर यहां पर जब वैल्यू 132 हुआ मतलब प्लस का 32 हुआ, मतलब हमारे रेशियो में जो हमने माना 100, 120 और 132, इसमें 32 यूनिट का मतलब 32 यूनिट का मतलब है 272। और हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है भाई बी का वैल्यू जो कि है 120। 120 का मान निकालना है तो 120 का मान कैसे निकलेगा, 272 बटे 32 कर लेंगे और मल्टीप्लाइड बाय यहां पर 120 कर लेंगे। क्लियर है, यहां तक बात समझ में आ गई। अब बताइए कितने गुना हो रहा है, यदि मैं इसे 8 से काटता हूं तो ये 4 बार कटेगा, ऊपर आएगा यहां पर 3 बार 24 से, फिर बत-, अ, 32 आ रहा है तो यहां पर 4 आएगा, मतलब एक बार और इसको 4 से इसे काट सकते हैं, काटने पर कहीं ना कहीं यहां 30 आएगा, मतलब 1020 जो है इसका सही उत्तर हो जाएगा। C is the correct answer for this question. ठीक है, आशा करता हूं ये सवाल आपको समझ में आ गया होगा। हमने देखा यहाँ पर कि एक्चुअली वैल्यू यहाँ 32 जब इंक्रीज हो रहा है उसके बराबर यहाँ पर 272 है, तो बी का मान अगर 120 था तो 120 का वैल्यू 1020 आएगा by just balancing the ratio कि यहाँ पर अगर 32 इतना है तो 120 कितना होगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, A scored 72% marks with maximum marks of 900 and 80 percentage in another paper with maximum marks of 700. The resultant, if the result is based on the combined percentage of both the papers, then find the combined percentage. तो देखिए यहाँ पर 900 अधिकतम मार्क्स वाले पेपर में ए ने कितना लाया तो 72%, और दूसरे विषय में जिसमें 700 अंक लाने थे उसमें कि कहीं ना कहीं 80% लाए। तो परिणामी में अगर दोनों विषयों का सम्मिलित प्रतिशतता से आधारित होती है तो बताइए कि सम्मिलित प्रतिशतता क्या है, ये हमें बताना है। इस सवाल में फिर से आप डिविएशन से भी सॉल्व कर सकते हैं क्योंकि कहीं ना कहीं यहाँ एवरेज लगेगा, वेटेड एवरेज। मैं आपको पहले प्रतिशत से बताता हूं, उसके बाद फिर इसमें डिविएशन भी बताऊंगा। तो देखिए ए ने कितना कितने स्कोर लाया, मैक्सिमम मार्क्स जो था आपका, जहां पर आपके, अ, 900 मार्क्स का पेपर था उसमें ए ने कितने लाया तो यहां पर 72% मार्क्स लाए। और जो दूसरा पेपर था जिसमें आपको कहीं ना कहीं 700 अंक लाने थे तो 700 अंक वाले पेपर में ए ने कितने लाए तो यहां पर 80% मार्क्स लाए। ठीक, तो ओवरऑल यदि हम देखें तो यहां पर 1600 मार्क्स हो गया, और जो मार्क्स यहां पे मिले वो कितने होंगे तो इसका 80% होता है 560। ठीक है, 80% कैसे निकाला, 700 इंटू अस्सी बटे सौ करने से, तो ये जीरो कट गए, मतलब कहीं ना कहीं मैं डायरेक्टली 7 को मल्टीप्लाई कर रहा हूं 80 में तो 560 आएगा। 9 को यदि इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो 18, ठीक है, और मतलब 900 का 72% निकाल रहे हैं तो 900, आ, जीरो जीरो कट जाएंगे प्रतिशत से, नाइन इंटू सेवन सिक्सटी थ्री होता है, प्लस वन करने पर 64 आएगा। दोनों को जोड़ दिया जाए तो यहाँ पर 8, यहाँ पर कहीं ना कहीं 10 और यहाँ पे कहीं ना कहीं 12 आ रहा है, यानी 1208 अंक प्राप्त कर रहा है ये बच्चा जो भी है। और इस बच्चे ने क्या किया, यहाँ पर 1600 अंक में 1600 मार्क्स में इतना लाया, तो percentage कितना हो जाएगा मैक्सिमम, मैक्सिमम percentage यदि निकालने की बात है तो ये हो जाएगा 1600 में 1208 मल्टीप्लाइड बाय 100, तो दो जीरो यहां से कट जाएंगे, 4 से काटोगे या 16 से पूरा काटते हैं तो 7 बार कटेगा 112 से, 112 के बाद 8 आ रहा है तो 5 बार कटेगा कहीं ना कहीं 80 से, फिर 8 आ रहा है तो कहीं ना कहीं 5 बार कटेगा। ठीक, तो 75.5% जो है ये मैक्सिमम मार्क्स है इस बच्चे ने जो स्कोर किया हुआ, यानी कि जो फाइनल इसका सम्मिलित प्रतिशतता है।
लेकिन इन सब कैलकुलेशन की आवश्यकता नहीं है क्योंकि हमारे पास एक फॉर्मूला है वेटेड एवरेज का, और मैंने बताया अलग-अलग क्वांटिटी पे जब अलग-अलग percentage लगता है, ओवरऑल percentage वेटेड एवरेज से आ जाता है। उसको भी फटाफट कैलकुलेट करने के लिए हमारे पास डिविएशन है। तो मैं अब आपको डिविएशन के जरिए भी इस चीज को कैलकुलेट करके बता देता हूं, ठीक है। तो देखिए डिविएशन से कैसे कैलकुलेट होगा, ये क्वांटिटी का काम करता है, ये वैल्यूज, ये वैल्यूज कहीं ना कहीं किसका काम करते हैं, तो क्वांटिटीज का, और ये कहीं ना कहीं एवरेज का काम करता है। तो क्वांटिटी का रेशियो लेने से हमारे percentage में कोई फर्क नहीं पड़ता, तो मैं इन दोनों जीरोस को पहले हटा ही देता हूं। 7 में 80 लाया और 9 में 72 लाया, तो कहीं ना कहीं आप कोई भी वैल्यू ले सकते हैं। जैसे सपोज करिए मैं 80 ले लेता हूं, 80 percentage को मैं एवरेज मान लेता हूं, तो इस 80 percentage में कहीं ना कहीं सारे वैल्यूज में अगर डिविएशन देखा जाए तो 9 वैल्यूज में माइनस एट का डिविएशन है, 8 percentage का डिविएशन कम है, तो कहीं ना कहीं माइनस का 8% करना होगा, मल्टीप्लाइड बाय 9 वैल्यूज में ऐसा हो रहा है तो 9 से यहाँ पे मल्टीप्लाई भी होगा। और ये जो डिविएशन आया डिफरेंस में जो कि सम में होता है, ये पूरे के पूरे 9 प्लस 7 यानी 16 वैल्यूज में बटेगा, ठीक है। 16 से मल्टीप्लाई करने पर 0.5 है, मतलब कहीं ना कहीं 80 में जो करेक्ट एवरेज होगा वो कहीं ना कहीं 4.5 कम होगा, ठीक है, इतना percentage, यानी कि अगेन यहां से कितना आ रहा है 75.5%। देखिए ये ज्यादा आसान है, अगर आपको एवरेज पता है तो इसलिए मैंने लेक्चर्स को इसी वे में अरेंज किया कि पहले एवरेज हो फिर ये हो, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है आपके स्क्रीन पे आ चुका है, यहाँ पे दिया हुआ है student gets 108 marks more than more in Hindi than she got in maths. Her math marks was 41% of the sum of Hindi and ma-, uh, maths marks, then what is the marks in Hindi? किसी विद्यार्थी ने हिंदी में गणित के कंपैरिजन में 108 अंक ज्यादा प्राप्त किए, उसकी गणित में जो अंक थे वो हिंदी, मतलब कि गणित में जो अंक है वो हिंदी और गणित के अंक में मिले का योग का 41% है, तो उसे बताना है कि हिंदी में कितने अंक मिले थे, ठीक है। तो चलिए, यानी कि एक स्टूडेंट है उसने हिंदी प्लस गणित की यदि मैं बात करूं मैथ में, तो इसमें 41% लाया दोनों के सम का, तो दोनों का सम अपने आप में 100% है। इन दोनों सम में से उसने 41% एक में लाया तो बचा हुआ 59% दूसरे में लाना होगा, यानी ये 59% मार्क्स होगा। क्योंकि दोनों का सम अगर इन दोनों का परसेंट टोटल हम ले लें तो कहीं ना कहीं 100% होगा, जिसमें से यदि 41% maths में मिला तो बचा हुआ 59% हिंदी में मिलना चाहिए। अब सवाल में एक और इंफॉर्मेशन ये दिया है कि हिंदी में जो मार्क्स आए वो कितने ज्यादा थे, तो 108 मार्क्स ज्यादा थे। percentage वाइज यदि हम देखें तो 41 और इसमें जो डिफरेंस है, इन दोनों में जो डिफरेंस है वो कहीं ना कहीं 18% का है। 18% का वैल्यू इतना है, मतलब कि हमने यहाँ क्या किया, तो हमने यहाँ पे मल्टीप्लाइड बाय 6 किया हुआ है। अगर हमने यहाँ मल्टीप्लाइड बाय 6 किया हुआ है तो उसने हिंदी में कितने अंक प्राप्त किए, अगर सवाल में ये दिया है कि निकालना क्या है, हिंदी में कितने अंक प्राप्त किए, ठीक है, what is her marks in Hindi, तो हिंदी में कितना था, ये इतना था, इसमें भी मल्टीप्लाइड बाय 6 कर लेंगे क्योंकि 18% में 6 मल्टीप्लाई करने से आपका 108 आ रहा है। मल्टीप्लीकेशन फैक्टर 6 है, मतलब एक percentage का मान 6 है, तो यहाँ 59% का मान था तो 6 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, 50 से मल्टीप्लाई करोगे 300 और 9 से 54 आता है, मतलब 354 मार्क्स जो है इतने मार्क्स उस बच्चे ने लाया होगा हिंदी में, तो सवाल का सही उत्तर जो है वो कहीं ना कहीं ए होगा। अक्सर हमें 100% निकालने की आदत हो जाती है, तो छह बरा छह आ गया यहाँ पर, तो सौ, छह सौ पे मार्क करके गलती मत कर देना, क्योंकि यहाँ आपसे पूछा था हिंदी में मार्क्स कितने मिले, तो हिंदी यानी कि ये एच वाला पार्ट है 59, 59 मल्टीप्लाइड बाय 6 करना होगा। चलिए आशा करता हूं ये आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ेंगे, अब 31 नंबर का क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है, यहां दिया हुआ है 40 percentage is the passing marks, a students get 240, 250 marks yet fails by 38 marks, what is the maximum marks. उत्तीर्ण होने हेतु आवश्यक अंक जो है वो कहीं ना कहीं 40% का है। किसी छात्र को अगर 250 अंक मिलते हैं परंतु फिर भी वह 38 अंक से अनुत्तीर्ण हो जाता है, तो अधिकतम अंक क्या है ये आपको बताना है। ठीक है, पासिंग मार्क्स कितना है, यदि हम पासिंग मार्क्स की बात करें, पासिंग मार्क्स की यदि मैं बात करूं तो 40% है, ठीक है, 40%। A students got 240, 250 and failed by 38 marks. मतलब देखिए अगर कोई बच्चा है वो 250 मार्क्स लाता है, कितना लाता है, 250 मार्क्स लाता है और 38 मार्क्स से फेल हो गया, कहने का मतलब अगर ये 250 में 38 मार्क्स और लाता तो कहीं ना कहीं पास होना चाहिए था। मतलब ये जो पास मार्क्स जिसको हमने percentage 40% लिखा है उसका अंक में क्या मान होगा, अगर 250 अंक मिलते हैं परंतु 38 से फेल हो गया तो इस 250 में 38 और लाता, 38 और लाता तो पास हो जाता। मतलब कहीं ना कहीं हम ये लिख सकते हैं कि जो 40% मार्क्स है वो किसके बराबर है, वो बराबर है 288 मार्क्स के, और ये दोनों के दोनों किसके बराबर है, तो पास मार्क्स के बराबर है। आपको निकालना क्या है सवाल में, निकालना है अधिकतम अंक। अधिकतम अंक हमेशा 100% होती है, यानी कि अधिकतम अंक के रेफरेंस पे यदि परसेंट निकल रहा है तो कहने का मतलब यही होगा कि अधिकतम अंक भी कहीं ना कहीं 100% ही होना चाहिए। तो अगर मुझे मैक्सिमम मार्क्स निकालना है, अधिकतम अंक निकालना है, वो हो जाएगा 288 डिवाइडेड बाय 40 percentage, ये हो जाएगा एक percentage का वैल्यू मल्टीप्लाइड बाय 100 percentage, क्योंकि मुझे यहां पर 100 percentage का वैल्यू निकालना है। Percentage percentage कट जाएगा, एक जीरो से कट जाएगा, चार इसको काटेगा 72 टाइम्स, और 72 मल्टीप्लाइड बाय 10 करने पर कहीं ना कहीं 720 मार्क्स आ रहा है। यही आपका मैक्सिमम मार्क्स बन जाएगा। ठीक है, A is the correct answer for this question. आशा करता हूं ये सवाल भी आपको समझ में आया होगा। ठीक है, इस, इस पैटर्न के सवाल जो है कई बार आए हैं आपके एग्जाम में और आने का चांस भी रखता है। अगला सवाल दिया हुआ है, if 37% are the passing marks, a students got 200 marks yet fails by 59, then what is the maximum marks. देखिए 37% जो उत्तीर्ण करने के अंक थे और एक छात्र ने क्या किया, 200 अंक लाया और फिर भी वह 59 अंक से फेल हो गया, तो बताना है अधिकतम अंक कितने हैं। मतलब एक लाइन में आप ये लिख सकते हैं कि पास मार्क्स को या तो मैं 37% लिख सकता हूं, सेम पैटर्न है पिछले सवाल के जैसे, ये वाला बन जाना चाहिए आपसे। और 200 अंक लाने के बाद यदि 59 से फेल हो रहा है, यानी कहीं ना कहीं कितना हो गया, तो 259 हो गया मार्क्स पासिंग का। और कहीं ना कहीं आप देख रहे हैं यहां पर 7 गुणे हो रहा है, 37 में मल्टीप्लाइड बाय 7 करोगे तो कहीं ना कहीं ये आएगा। और मैक्सिमम मार्क्स निकालने को कहा तो मैक्सिमम मार्क्स क्या होता है, 100% होता है। इसमें भी यदि मैं 7 मल्टीप्लाइड कर दूं मल्टीप्लिकेशन फैक्टर को तो कहीं ना कहीं 700 जो है आपका मैक्सिमम मार्क्स बन जाएगा। B is the correct answer. फटाफट इस तरीके के क्वेश्चन आपको सॉल्व करना है एग्जाम में, ठीक है। तो मैंने दो सवाल यहां पर सेम पैटर्न का लिया हुआ है। आगे बढ़ते हैं। A student required 36% marks, uh, marks to pass in an examination. He scored 24% marks and failed by 18 marks. Then find the maximum marks. अब देखिए यहां पर एक विद्यार्थी को उत्तीर्ण होने के लिए 36% प्रतिशत अंक जरूरत थे। मतलब जो उत्तीर्ण होने के अंक है यानी कि पास मार्क्स जो है, पास मार्क्स के बारे में यह पता चला कि पास मार्क्स इस एग्जाम में जो था वो था 36%, 36 percentage. और साथ में दूसरी बात यह कह रहा है कि अगर उसने 24% लेके आया तो वह 18 अंक से अनुत्तीर्ण हो गया यानी कि फेल हो गया। मतलब कि इस 24 percentage में जो कि उसके अंक थे उस अंक में यदि ये 18 मार्क्स और ले आता, मतलब इसमें प्लस 18 और कर दें तो कहीं ना कहीं वो पास हो जाता। अभी तक यही तो देख रहे थे, जैसे पिछले एग्जांपल में 200 अंक लाने के बाद अगर ये 59 से फेल हुआ तो 259 पास मार्क्स थे। इस वाले एग्जांपल में यदि 250 लाने के बाद 38 से फेल हुआ तो 250 प्लस 38 यहां पर पास मार्क्स थे। यहां पर दिया अगर वो 24 percentage अंक लाया और 18 से फेल हो गया तो 24% प्लस 18 जो है कहीं ना कहीं पास मार्क्स होंगे। तो अधिकतम अंक क्या है आपको बताना है, मैक्सिमम मार्क्स। अब देखिए कभी भी इस तरीके का इक्वेशन बन गया जिसमें percentage, percentage और वैल्यूज है, तो आप percentage के percentage वैल्यूज में आप प्लस माइनस कर सकते हो और एग्जैक्ट वैल्यू के एग्जैक्ट वैल्यू में आप प्लस माइनस कर सकते हो। लेकिन आप कभी भी यहां पर percentage को वैल्यू से प्लस माइनस नहीं कर सकते, वैल्यू को percentage से प्लस माइनस नहीं कर सकते। इस चीज का आप ध्यान रखिए, नोट भी बना के रख सकते हैं अपने नोटबुक पर। देखिए अब यहां से पता चला कि 36% और 24% का जो डिफरेंस है, ये 24 यहां पे आएगा तो 12% के बराबर होगा। 12% का मान कहीं ना कहीं कितना है तो 18 मार्क्स है। आपको क्या बताना है, मैक्सिमम मार्क्स बताना है। तो मैक्सिमम मार्क्स जो है, मैक्सिमम मार्क्स का जो वैल्यू है वो होता है 100% और 100% का मान कितना हो जाएगा, 18 डिवाइडेड बाय 12 मल्टीप्लाइड बाय 100। यदि मैं 6 से काटूं इसे, यदि मैं इसे 6 से काटूंगा तो कहीं ना कहीं यहां पर 3 आ जाएगा, यहां पर 2 आ जाएगा, 2 से काटने पर यहां 50 आ जाएगा, मतलब कितना हो गया 150 मार्क्स हो जाएगा ये। क्लियर? तो ओवरऑल जो मैक्सिमम मार्क्स है वो D option is the correct answer कि मैक्सिमम मार्क्स जो था वो कहीं ना कहीं अट्ठारह, अ, डेढ़ सौ मार्क्स हो जाएगा। ठीक है, चलिए इसके बाद आपको निकालना है find the passing marks in an examination. यहां दिया हुआ है student got 20% and failed by 25 marks, another student got thirty per, 32% marks and got, scored 35 marks more than the passing marks, then find the passing marks of the examination.
इस सवाल में दिया हुआ एक छात्र ने क्या किया, एक छात्र ने 20% अंक प्राप्त किए जो कि 25 अंक से अनुत्तीर्ण यानी कि फेल हो गया। अगला छात्र, दूसरा छात्र क्या करता है, 32% अंक लाता है, साथ ही साथ 35 अंकों से ज्यादा लाता है वो पास मार्क्स से। अब तो उत्तीर्ण होने के लिए आपको बताना है कि अंक कितनी जरूरी है। तो एक लाइन में यदि मैं लिखूं कि पास मार्क्स का वैल्यू क्या है, तो पास मार्क्स के लिए आपको दो चीजें दी हुई है। एक तो पहला स्टूडेंट्स पास मार्क्स के बारे में हमें दिया हुआ है प्रतिशत मान में पहले व्यक्ति ने कितना लाया तो 200%, अ, मतलब 20% लाने के बाद 25 से फेल हुआ, तो कहीं ना कहीं अभी तक हम यही देख रहे हैं कि अगर 20% में 25 मार्क्स और लाता तो ये, अ, पास हो जाता। लेकिन दूसरा जो स्टूडेंट है, सेकेंड स्टूडेंट ने क्या किया, वो कहीं ना कहीं 32% अंक लाया, लेकिन ये 32% जो है वो पास मार्क्स में थोड़ा ज्यादा है। कितना ज्यादा है? 32% जो है वो पास मार्क्स में 35 अंक ज्यादा लाया, मतलब इसमें मैं 35 माइनस करूंगा, इसमें मैं 35 माइनस करूंगा तो ये पास मार्क्स के बराबर होगा। अब फिर से आप इस बात को समझिए, percentage percentage को प्लस माइनस किया जा सकता है, मार्क्स और मार्क्स को प्लस माइनस किया जा सकता है, ठीक है। तो यहां से अगर मैं इस कैलकुलेशन को करूं तो percentage में इस 20% को उठा के यहां ले आएंगे तो 32 से माइनस होगा तो कहीं ना कहीं 12% आएगा, और इस 35 को उठा के मैं यहां लाऊंगा तो 25 प्लस हो जाएगा ये, क्योंकि यहां माइनस था तो इधर प्लस हो जाएगा 60, ठीक है। मतलब कि कहीं ना कहीं एक percentage का मार्क्स, अ, वैल्यू जो है वो है 5 मार्क्स का, एक percentage का वैल्यू जो है कहीं ना कहीं 5 मार्क्स का। अब आपको निकालना क्या है उसके हिसाब से हम इसको सॉल्व करेंगे। आपको निकालना है पासिंग मार्क्स क्या था examination में, मार्क्स में आपको वैल्यू निकालना है, यानी कि आपको उत्तीर्ण अंक आपको कितना है ये जरूरी है, ये निकालना है। तो देखिए आप चाहे इसमें 20% का वैल्यू निकालिए, 20% का वैल्यू क्या होगा, 20% का वैल्यू हो जाएगा कहीं ना कहीं 5 से मल्टीप्लाई करने पर 100 मार्क्स। तो अगर ये 100 है, ये वाला वैल्यू 100 है, तो 100 प्लस 25 करने पर 125 मार्क्स जो है ये पासिंग हो जाएगा, ठीक। तो C is the correct answer. आप ऐसे भी सॉल्व कर सकते हैं कि 32% का वैल्यू 160 होगा, अगर एक percentage 5 है तो 32 percentage 160, इसमें माइनस 35 करने पर भी आपका कहीं ना कहीं 125 आएगा। अब चाहे यहां से सॉल्व करिए, यहां से सॉल्व करिए, दोनों से आपका आंसर सेम आना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर है। यहाँ पे दिया हुआ है student scored 30% marks and failed by 45 marks, another student scored 42% marks and scored 45 marks more than the passing marks, then find the passing percentage. एक छात्र ने क्या किया, 30% अंक लाए, साथ ही साथ वो 45 यानी 45 अंक से अनुत्तीर्ण हो गया, फेल हो गया। दूसरे छात्र क्या किया, प-, 42% अंक प्राप्त करने के बाद उत्तीर्ण होने वाले अंक से 45 अंक ज्यादा लेकर आए, तो उत्तीर्ण अंक होने के लिए आपको प्रतिशत क्या जरूरी है ये बताना है। मतलब लगभग पिछले सवाल जैसा ही है, बस लास्ट में आपको यहां पर पासिंग मार्क्स नहीं निकालना है, आपको क्या निकालना है, पासिंग percentage निकालना है। तो देखिए यहां से अब मैं इसको सॉल्व करता हूं। पासिंग percentage, पासिंग मार्क्स यानी पास मार्क्स जो है उसको हम दो तरीके से यहां पर लिख सकते हैं, ठीक है। पासिंग मार्क्स जो है इसको दो तरीके से लिखा जा सकता है।
सबसे पहली बात आपको दिया हुआ है कि 30% मार्क्स लाने के बाद जो है व्यक्ति फेल हो गया था 45 से, मतलब इसमें 45 मार्क्स ज्यादा लाना था उसे पास होने के लिए। सेकेंड पर्सन जो है वो कहीं ना कहीं 42 percentage मार्क्स लाया, लेकिन 45 अंक ज्यादा लाए, मतलब इसमें 45 माइनस करने पर कहीं ना कहीं वैल्यू आ जाएगा, ठीक। तो अब दोनों के दोनों जो है पासिंग मार्क्स के बराबर है। अगर 45 यहां 45 यहां, इस 45 को उठा के मैं इधर लाऊंगा तो 45 में ये 45 जुड़ जाएगा, क्योंकि अगर माइनस है तो दूसरे तरफ प्लस होता है, तो कहीं ना कहीं 90 मार्क्स आएगा। और इज इक्वल टू इस 30 percentage को उठा के मैं दूसरे तरफ ले आऊं तो 42 माइनस 30 होगा। 42 माइनस 30 करने का मतलब कहीं ना कहीं 12% आ जाएगा, ठीक। तो 90 मार्क्स बराबर 12% है। मैंने इसको उल्टा इसलिए लिखा है क्योंकि पिछले वाले में हमें निकालना था पासिंग मार्क्स, इस बार हमें निकालना है पासिंग percentage, मतलब मार्क्स का वैल्यू percentage से रिप्लेस करना होगा। अगर मैं इसे काट लूं 2 से तो कहीं ना कहीं ये बन जाएगा 45 मार्क्स, और 45 मार्क्स का मतलब 6 percentage. जैसे ही पता चल गया कि 45 मार्क्स 6 percentage है, तो आप यहाँ पे 45 के जगह 6 percentage से रिप्लेस कर सकते हैं। अब आप चाहें तो यहां से रिप्लेस कर लें कि इस वाले वैल्यू का वैल्यू भी 6 percentage है और इस वाले वैल्यू का भी जो percentage वैल्यू है वो कहीं ना कहीं पर-, अ, 6 percentage है। तो इस 30 में मैं अगर इस 6 percentage को जोड़ूं तो कितना आएगा, 36 percentage आ जाएगा। ये आपका पासिंग मार्क्स है। या आप इस 42 में 6 percentage माइनस करेंगे तो भी कहीं ना कहीं 36 percentage ही आएगा। आशा करता हूं आपको ये पासिंग मार्क्स और फेल वाला जो है इसको अच्छे से कैसे सॉल्व करना है, पासिंग मार्क्स निकालना का सवाल हो या पासिंग percentage का सवाल हो या मैक्सिमम percentage का सवाल हो या मैक्सिमम मार्क्स का सवाल हो, आपको कैसे सॉल्व करना है समझ में आने लगा होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे दिया हुआ है the ratio of number of boys and girls in a school is three to two. If 20% boys and 25% girls are scholarship holders, then find the percentage of the school students who are not scholarship holders. Simple सी बात है, जब भी आपको इस तरीके का सवाल मिलता है जिसमें कि दो ऐसे ग्रुप बन रहे हैं जिसका कोई कोइंसिडेंस नहीं हो सकता, यानी कि दो अलग-अलग ग्रुप मिल रहे हैं, एक स्कॉलरशिप होल्डर्स है, दूसरे स्कॉलरशिप होल्डर्स नहीं है, ये एक ग्रुप हो गया। दूसरा है जो बॉयज है और गर्ल्स है, तो बॉयज गर्ल्स में कोई कॉमन नहीं है, साथ ही साथ स्कॉलरशिप होल्डर्स और नॉन स्कॉलरशिप होल्डर्स में कोई कॉमन नहीं है। तो आप इसको बॉक्स बना के सॉल्व कर सकते हैं। मैं बताऊंगा अभी कैसे सॉल्व होना है। जैसे कि देखिए, किसी स्कूल में लड़कों और लड़कियों की संख्या 3:2 में, यदि 20% लड़कों की संख्या और, अ, 25% लड़कियों की जो संख्या उनको छात्रवृत्ति मिलती है, तो स्कूल में उन विद्यार्थियों का प्रतिशत बताइए जिन्हें छात्रवृत्ति नहीं मिलती है, ठीक। तो यहां से मैं एक बॉक्स बना लेता हूं इस तरीके से। इस बॉक्स में मैं क्या लिखूंगा, यहां पर, यहां बॉयज है, यहां गर्ल्स है, यहां जिनको स्कॉलरशिप मिला यहां जिनको स्कॉलरशिप नहीं मिला इसको हम यहां पे लिखेंगे, ठीक है। तो बॉयज और गर्ल्स की जो क्वांटिटी है, यानी कि जो नंबर ऑफ बॉयज है वो 30 और 20, तीन अनुपात दो है। यदि मान लेते हैं कि स्कूल में 50 बच्चे हैं तो 20 लड़कियां होंगी और 30 कहीं ना कहीं बॉयज हो जाएंगे, ऐसा लिखा जा सकता है। इसमें से बोला गया 20% बॉयज को स्कॉलरशिप मिली, तो 30 का 20% कितना होगा, 10% इसका छह हो, अ, 3 होता है और 20% इसका 6 होता है, मतलब 6 बॉयज को स्कॉलरशिप मिला। तो 24 बॉ-, बॉयज ऐसे होंगे जिसको स्कॉलरशिप नहीं मिलेगा, जो कि 80% हो जाएंगे। साथ में गर्ल्स के 25% गर्ल्स को अगर स्कॉलरशिप मिला तो 25% मतलब इसका एक चौथाई, एक चौथाई मतलब 5 लड़कियों को यहां पर स्कॉलरशिप मिलेगा। तो अगर 20 में से 5 लड़कियों को स्कॉलरशिप मिला तो बताइए कितनों को नहीं मिला, आप कहोगे 15 को नहीं मिला। अब सवाल यह था कि कितने प्रतिशत बच्चों को स्कॉलरशिप नहीं मिला, यही निकालना है। आप लोग देख रहे हैं यहाँ 24 है, यहाँ पे कहीं ना कहीं 15 है, मतलब 24 प्लस 15 करोगे तो 39 बच्चे ऐसे हैं जिनको स्कॉलरशिप नहीं मिला। आउट ऑफ टोटल हमने माना था 50 बच्चे, तो यहाँ पर 50 मल्टीप्लाइड बाय 100, क्योंकि प्रतिशत मान निकालना है तो 100% से इसको मल्टीप्लाई करेंगे। कहीं ना कहीं ये दो बार जा रहेगा, यानी कि टोटल 78% बच्चे ऐसे हैं जिनको स्कॉलरशिप नहीं मिला। क्लियर? चलिए अब मैं यहां पर आपको बताऊंगा इसे डिविएशन से कैसे सॉल्व करना है, क्योंकि डिविएशन से भी आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। जब अलग-अलग क्वांटिटी पे अलग-अलग percentage लग रहा है तो वहां पे डिविएशन 100% लगता है। अब देखिए यहां पर आपको दो चीजें दी गई है कि बॉयज और गर्ल्स का जो रेशियो है वो कितना है, तो यहां पर 3 है, बॉयज 3 है तो गर्ल्स 2 है। इसमें से स्कॉलरशिप होल्डर्स बॉयज में 20 थे, स्कॉलरशिप होल्डर गर्ल्स में 25 थे। आपको निकालना था स्कॉलरशिप होल्डर्स कितने नहीं हैं, तो आप बताइए अगर 20% बॉयज स्कॉलरशिप होल्डर है तो कहीं ना कहीं 80% स्कॉलरशिप होल्डर नहीं होंगे, और यहाँ पे कहीं ना कहीं अगर 25% स्कॉलरशिप होल्डर गर्ल्स है तो कहीं ना कहीं 75% स्कॉलरशिप होल्डर्स नहीं होंगे। मतलब जो फाइनल आंसर होगा स्कॉलरशिप नॉन होल्डर्स का वो 80 और 75 के बीच में होगा, और 80-75 के बीच में एक ही मान है, 78 का यही उत्तर होना चाहिए। आप यहां से भी इसको रोक सकते थे। चलिए, लेकिन अगर मैं यहां से इसको सॉल्व करूं पूरी तरह से तो आप इसको एवरेज से सॉल्व कर सकते हैं। मान लेते हैं कि 75 is the correct average, but आप देख रहे हैं कि तीन लोगों ने, तीन लोगों ने पांच-पांच प्रतिशत एक्स्ट्रा ले गए, तो तीन इंटू पांच यानी 15% एक्स्ट्रा ले जाएंगे, तो तीन मल्टीप्लाइड बाय पांच percentage जो कि एक्स्ट्रा गया। लेकिन ये जो 15 है ये बटेगा सभी में, सभी में बटने का मतलब तीन प्लस दो यानी कि 5 लोगों में ये बटना है। तो ये 75 जो है पूरे 5 का मैंने माना था एवरेज, तो ये भी 5 में बटेगा, तो 5 से मुझे डिवाइड करना होगा। जैसे ही मैं 5 से डिवाइड करता हूं तो एक रिजल्ट जो मिलता है, यानी कि यहां पर 5 और 5 कट जाएंगे, ठीक है, क्योंकि ये भी 5 है और ये भी 5 है, और 5 और 5 को काटने पर कहीं ना कहीं यहां पर 3% ज्यादा होगा। 75 प्लस 3 करने पर कितना आएगा, 78%। तो करेक्ट आंसर जो है वो 78% है, ठीक है। I hope ये सवाल भी आपको अच्छे से समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
आपके स्क्रीन के ऊपर आ चुका है, यहां दिया हुआ है, in an examination 45% students are passed in Hindi while 50% passed in English. 75 passed students passed in both the subjects while 20% are failed in both the subject. How many students are passed in Hindi only? एक परीक्षा में क्या हुआ कि 40% हिंदी में उत्तीर्ण होते हैं और 50% अंग्रेजी में उत्तीर्ण होते हैं। 75 छात्र जो है दोनों विषयों में उत्तीर्ण होते हैं, जबकि दोनों विषयों में 20% फेल भी हो जाते हैं। तो बताना है केवल हिंदी में कितने छात्र उत्तीर्ण हुए। देखिए इस तरीके के जो सवाल है वो आपके सॉल्व होते हैं vein diagram से। vein diagram से इसको हम क्या कहते हैं, vein diagram. ठीक है, इसको नोट करिएगा। मैंने आपको पिछले वाले में बताया, जब भी आपके यहां पर कोई कोइंसिडेंस नहीं हो रहा है उसमें आप क्या करेंगे तो एक बक्सा बना लेंगे, क्योंकि कोई भी कोइंसिडेंस नहीं है। इसको दो पार्ट में डिवाइड करेंगे और दो पार्ट में डिवाइड करने से सॉल्व हो जाता है। लेकिन इस सवाल को यदि हम देखें तो ये vein diagram वाला जो सवाल है इसमें कोइंसिडेंस होता है, यानी कि यहां पर एक व्यक्ति जो है वो एक सब्जेक्ट में फेल है तो दूसरे में पास हो सकता है, या दोनों में पास हो सकता है, या दोनों में से किसी दोनों में फेल भी हो सकता है। ठीक है, तो इस तरीके के डायग्राम में क्या होता है कि आपको मानना है एक बक्सा इस तरीके से आप बनाएंगे, एक डब्बा जो है इस डब्बे में मान लेते हैं कि पूरे के पूरे 100% लोग हैं। ठीक है, इसमें से अगर यहाँ पास का डेटा दिया हुआ है तो यहाँ पर कुछ लोग पहले सब्जेक्ट में पास है, कुछ लोग दूसरे सब्जेक्ट में पास है। तो मैं इसको अलग-अलग कलर से बना लेता हूँ। जैसे हिंदी वाले जो है वो इस वाले डिब्बे में आ जाएंगे और जो दूसरा सब्जेक्ट है, ठीक है, इंग्लिश वाले जो है उसको मैं ग्रीन वाले सब्जेक्ट, ग्रीन वाले में बना लेता हूँ, यानी इस तरीके से बना लेता हूँ। क्लियर? तो यहां से यदि इसको सॉल्व करेंगे तो कहीं ना कहीं हिंदी वाले में कितने बच्चे थे, हिंदी में जो पास थे वो 45% थे, मतलब इस सर्कल के अंदर 45% बच्चे हैं जो कि पास हुए। ठीक है, और 50% वो हैं जो इंग्लिश में पास हुए, तो दूसरे वाले सर्कल में कहीं ना कहीं इस सर्कल के अंदर 50% बच्चे होंगे। ठीक है, 75 स्टूडेंट्स जो है दोनों में पास हुए, मतलब कहीं ना कहीं ये जो बीच वाला वैल्यू है जो दोनों में काउंट हो रहा है, इस बीच वाले वैल्यू में 75 स्टूडेंट्स है। गौर करिएगा कि यहां percentage है, यहां पर वैल्यू है। percentage को percentage से प्लस माइनस किया जा सकता है, वैल्यू को वैल्यू से प्लस माइनस किया जा सकता है, लेकिन percentage और वैल्यू को प्लस माइनस नहीं किया जा सकता। इसको मैंने बताया है आपको पहले भी। अब देखिए, जब बोला गया है कि दोनों के दोनों जो विषय हैं उसमें से जो, अ, 20% जो है दोनों में फेल हुए। अब देखिए जो फेल वाले हैं वो कहाँ आएंगे, इस पूरे डायग्राम में आप खुद ही बताइए कि फेल वाले आएंगे तो कहाँ आएंगे, क्योंकि देखिए आपको यहां पर यह समझना होगा कि जो फेल वाले बच्चे हैं वो ना तो इसमें पास है ना इसमें पास है। जो इसमें पास है वो हिंदी में पास है वो यहां होंगे, जो अंग्रेजी में पास है वो यहां पे होंगे। लेकिन क्योंकि यहां पर हिंदी वाला ये है और अंग्रेजी में पास वाले लोग ये हैं, ठीक है, इंग्लिश में पास वाले लोग ये हैं, तो बचे हुए जो फेल हो रहे हैं वो 20% इन दोनों के बाहर होंगे, लेकिन इस 100% के अंदर होने चाहिए, मतलब इस स्क्वायर में और इस सर्कल के बाहर, लेकिन इस स्क्वायर के अंदर ये जो बाहर वाला एरिया है इस एरिया में कहीं ना कहीं आपके जो बच्चे हैं वो कितने हैं, वो है 20% जो कि दोनों में फेल हो गए, जो कि कितने हो गए, दोनों में फेल हो गए। अब देखिए थोड़ा समझने की कोशिश करिए, अब यहां से मुझे अगर इसका वैल्यू जो दोनों में पास हुए, जो दोनों में पास हुए, इसका वैल्यू अगर मुझे दोनों में पता चल जाए कि वैल्यूज में भी कितना है और percentage में भी कितना है, तो मेरा काम आसान हो जाएगा। ठीक, चलिए इसको निकालने की कोशिश करते हैं। आप समझिए कि यहां पर अगर अस्सी पर, बीस percentage फेल हुए, फेल वाले कितने हैं? ट्वेंटी percentage, तो पास वाले कितने होने चाहिए थे? पास वाले होने चाहिए थे एटी percentage, इतने ही होने चाहिए थे। क्लियर? यदि मैं हिंदी और इंग्लिश का डेटे, डेटा को प्लस कर लूं, हिंदी और इंग्लिश के डेटा को मैं प्लस करता हूं तो यहां से आपका 45% percentage आएगा और कहीं ना कहीं इंग्लिश में आपका 50% percentage आएगा। जैसे ही मैं दोनों को जोड़ दूं तो कितना आ गया? 95% percentage आ गया। ये 95% percentage क्या है? ये 95% percentage वो बच्चे हैं जो हिंदी में भी पास हुए और इंग्लिश में भी पास हुए, दोनों के दोनों सब्जेक्ट में पास हो गए। अगर ये बच्चे दोनों के दोनों सब्जेक्ट में पास हो गए तो ये डेटा अलग कह रहा है, ये डेटा अलग कह रहा है, ये दोनों अलग कैसे हो सकता है? ये इसलिए अलग है क्योंकि ये जो बीच वाला जो बच्चा है जो कि दोनों में पास हुआ है, ये दो बार काउंट हो गए, एक बार इसमें भी काउंट हो गया और एक बार इसमें भी काउंट हो गया। मतलब ये जो 95% percentage और जो 80% percentage है, इस 95% percentage और 80% percentage का जो डिफरेंस है, ठीक है, ये कितना हो गया? तो पचास percentage हो, पंद्रह percentage हो गया। ठीक है, 95 और 80 का जो डिफरेंस है वो कितना आ गया? 15% percentage का डिफरेंस आ गया। ये 15% percentage इस बीच वाले जगह में आएंगे, यानी 15% percentage जो है वही आपके 75 बच्चों के बराबर है, 75 बच्चों के बराबर। मतलब यहां से जो मल्टीप्लीकेशन फैक्टर निकल के आया वो कितने का है? 5 का आ गया। क्लियर? अब सवाल ये पूछ रहा था कि आपको बताना है how many students passed in Hindi only, यानी केवल और केवल हिंदी में कितने बच्चे पास हुए, ये हमें निकालना है। ठीक, तो अब यहां से ये समझ में आ गया कि अगर ये 15% percentage है तो हिंदी में केवल पास होने वाले लोग जो हैं वो कहीं ना कहीं इस सर्कल में वो लोग होंगे जो इसमें काउंट ना हो। अगर ये 15% percentage है ओवरऑल हिंदी में कहीं ना कहीं अगर कितने हैं, पैंतालीस है, तो कहीं ना कहीं यहां पर 30% ऐसे बच्चे होंगे जो कि हिंदी में, केवल हिंदी में पास होंगे। 50 में से 15% percentage लोग ऐसे हैं जो हिंदी में भी पास हुए, तो 35% percentage ऐसे होंगे जो कि केवल और केवल इंग्लिश में पास होंगे। आपसे सवाल बस इतना ही पूछ रहा था, हिंदी में केवल कितने, तो 30, तो 30 में मैं क्या करूंगा, मल्टीप्लाइड बाय 5 कर लेंगे, क्योंकि मल्टीप्लीकेशन फैक्टर 5 निकल के आया, मतलब 150 बच्चे ऐसे होंगे जो केवल और केवल हिंदी में पास होंगे। ठीक है, तो इस सवाल को मैंने बहुत धीरे धीरे समझाया है क्योंकि ये सवाल जो है आपका इंपॉर्टेंट है, कई लोग को समझ में नहीं आता, लेकिन इस vein diagram को समझने से आपको ये समझ में आया होगा कि कैसे यहाँ पर इस तरीके को सवाल को हमको हैंडल करना है। जब 45% बोलता है तो ये सारे बच्चे होते हैं जो हिंदी में भी पास होंगे, जो इंग्लिश में भी पास होंगे, उसका भी इंक्लूड करके। लेकिन जब यहां पर ओनली जोड़ देता है तो ऐसे ही बच्चे होने चाहिए जो हिंदी में पास है लेकिन इंग्लिश में, अंग्रेजी में फेल होने चाहिए। ठीक है, तो यहां पर केवल हिंदी में पास वाले कितने बच्चे थे, तो 30 थे, और अगर 15 बराबर 75 है, मतलब कि एक percentage का मान 5 है, तो इस 30 का मान हो जाएगा 150। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर। In an examination 73% candidates passed in quantitative aptitude, 70% passed in general awareness and 74 64 percentage passed in both the subject. अब बोल रहा है 6300 failed in both the subject, then find the total number of examinees. किसी परीक्षा में क्या थे, 73% उम्मीदवार जो है वो संख्यात्मक अभियोग्यता परीक्षण में यानी क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड टेस्ट में उत्तीर्ण हुए, साथ में 70% जो है सामान्य ज्ञान में हुए और 64% दोनों विषयों में उत्तीर्ण हुए। तो 6300 उम्मीदवार जो है दोनों में फेल हुए थे। तो बताना है कि टोटल अभ्यर्थी यानी कि परीक्षार्थी कितने थे। मान लेते हैं इस डिब्बे के अंदर 100% लोग हैं, क्लियर। इसमें पहले जो है वो क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड वाले लोग हैं, ये क्यूए वाले लोग हैं जो कि पास वाले लोग हैं, और एक और यहां पर डिब्बा बनेगा जनरल अवेयरनेस वाले लोगों का। और यहां पर बोला गया कि क्यूए में कितने लोग थे, तो 73% लोग थे। इस 73% को बाहर लिख लेता हूं क्योंकि इसमें ये वाला इंक्लूडिंग है। और साथ में जो दूसरा सब्जेक्ट था जीए का, उसमें 70% लोग थे, तो ये 70% लोग हो गए इसमें। और साथ में दोनों विषयों में पास होने वाले जो लोग हैं उसको अब अंदर लिखा जा सकता है कि ये 64% लोग दोनों में पास है, ठीक। अब यहां से आपको ये समझना होगा कि अगर ये 64% है तो यहां पर 73 में से 64% ऐसे बच्चे हैं जो यहां पर भी है, मतलब इसमें 9% लोग बचेंगे। तो टोटल पास वाले जो बच्चे हैं उसकी गणना की जाए तो जितने जीए में थे, जीए में कितने थे 70%, इसको जोड़ लेते हैं एक बार क्योंकि ये 70% इस सर्कल के अंदर आ जाएंगे, ये वाले सर्कल में, और एक्स्ट्रा 9% और है जो कि केवल और केवल क्यूए में पास हुए, तो इसमें 9% जोड़ दिया जाए तो कितना आ जाएगा, आपका जवाब होगा 79%। इतने लोग जो है टोटल पास है। तो फेल जो बच्चे हैं जो दोनों में फेल होंगे वो इस सर्कल के बाहर होंगे, इस सर्कल के अंदर नहीं होंगे। ऐसे बच्चे जो वो 21% होंगे, क्योंकि अगर पास 79 है तो फेल बच्चों की संख्या हो जाएगी 21%। इस 21 का वैल्यू दिया हुआ है 6300, तीन गुणे करने पर 63 होता है और दो जीरो और लगा है, मतलब कि मल्टीप्लीकेशन फैक्टर 300 है, एक percentage का वैल्यू 300 है। आपसे पूछ रहा था कि भाई टोटल कितने हैं, तो अगर 100% का मान निकालने को कह रहा है तो कहीं ना कहीं 300 में 100 जुड़ जाएगा, यानी कि 30,000 बच्चे होंगे। 100% का वैल्यू क्या हो जाएगा, इसमें भी आपको क्या मल्टीप्लाई करना होगा, 300 से मल्टीप्लाई करना होगा। जैसे मल्टीप्लाई करोगे तो 30,000 बच्चे आ जाएंगे। इतने टोटल बच्चे हैं इस परीक्षा में, ठीक है। आशा करता हूं यह सवाल भी समझ में आया होगा आप लोगों को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे इसके बाद, यहां से कुछ पैटर्न ऑफ क्वेश्चंस चेंज होगा, जिसमें कि हम देखेंगे इनकम बराबर जो है एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग्स होता है, आय बराबर होता है व्यय प्लस खर्च। मतलब कि देखिए इसको समझने की कोशिश करिए, अगर कोई व्यक्ति 100 रुपए कमा रहा है, अगर उसने 80 रुपया खर्च किया तो बचाएगा कितना, 20 रुपया बचाएगा। यही है इसका मतलब। कोई भी व्यक्ति कुछ कमाता है, आय जो है उसके खर्च अगर उसको हटा दिया जाए तो वहां पे बचत जो है वो आ जाएगा।
तो यहां से तीन फॉर्मूले आप देख सकते हैं कि आय माइनस खर्च जो है वो बचत के बराबर होगा, या आय माइनस बचत जो है वो खर्च के बराबर होगा, या ऐसे समझ सकते हैं कि खर्च यानी कि व्यय प्लस बचत जो है इन दोनों को जोड़ने पर आय आएगी। ये बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है और जब भी आपको इस तरीके का फॉर्मूला दिख जाए, ठीक है, यहां पर जो फॉर्मूले हैं, कभी भी आपको एक जनरल फॉर्मूला में बता देता हूं कि ए बराबर है B plus C plus D plus E, इस तरीके के फॉर्मूले में आपके percentage के क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है, percentage के क्वेश्चन बनते हैं। जैसे कि आपका वोट्स वाला जो सवाल है, नंबर ऑफ वोट्स के ऊपर, तो टोटल वोट्स जो है वो पहले कैंडिडेट को मिल सकता है, दूसरे कैंडिडेट को, तीसरे कैंडिडेट को, इस तरीके से सवाल बन सकता है। या ऐसा भी होता है कि पहला इसमें डेटा कुछ इस तरीके से भी दिया जाता है कि टोटल वोट्स दिए हुए हैं, ठीक है, और इसके बाद बोला गया कि इसमें से कुछ जो वोट देने गए नहीं तो यहाँ पर वोट नहीं जाने वाले लोग होंगे, फिर जितने लोग वोट गए उसमें से कुछ जो है वो इनवैलिड हो गए, और फिर आता है वैलिड वोट्स आते हैं, ठीक है, ये वैलिड वोट्स वाला है, मतलब इसमें से एक विनर को मिलेगा, एक लूजर को मिलेगा। तो ये सारा जो कहानी है इस तरीके का क्वेश्चंस में बनते हैं, जिसमें इनकम बराबर जैसे एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग्स, ये भी कहीं ना कहीं इसी फॉर्मूले में है, ए बराबर बी प्लस सी है, जिसमें से ये बी सी डी जो है ये सब आपके खर्च के डेटा पर होगा कि खाने पर कुछ खर्च कर रहा है, ठीक है, फिर आ, मनोरंजन पे कुछ खर्च कर रहा है, ट्रैवलिंग पे कुछ खर्च कर रहा है, बाकी बचा रहा है। यहाँ पर इस तरीके के सवाल फ्रेम होते हैं। तो इस, इस तरीके के पैटर्न में बहुत सारे सवाल बन सकते हैं। बस आपको ये जो है ना ये चीज याद रखना है कि ये इस पैटर्न के क्वेश्चन में गिना जाता है, जिसमें A बराबर B plus C plus D plus E है। इस तरीके के बहुत सारे पैटर्न percentage में बन सकता है, जिसमें से एक पैटर्न है इनकम बराबर एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग्स। चलिए तो इसी कुछ इंफॉर्मेशन के साथ अब सवाल देखते हैं यहां पर। A person spends 12% on food and 25% on house rent, 8% on enter entertainment and 13% on conveyance. He saves a total of two thousand, 20,790 at the end of the month. Find his monthly salary. तो देखिए यहाँ क्या दिया है, एक व्यक्ति जो है 12%, 25%, 8%, 13% वह अलग-अलग चीजों में कर रहा है। अंत में उसका 20,790 रुपया बचा, तो उसकी मासिक वेतन क्या है ये आपको निकालने को कहा गया। तो देखिए हमें बस इतना पता है कि इनकम बराबर जो होती है वो होती है एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग्स। नॉर्मली हम क्या करेंगे कि इसको 100% मान लेते हैं। जैसे ही आप इसको 100% मानोगे, यहां से बाकी चीजें एक साथ खर्च में आ जाएगी कि 12% जो है सैलरी फूड में जाता है, मतलब खाने पर 12% गया फूड में, और दूसरा जो खर्च हुआ उसका एंटरटेनमेंट पे 8% खर्च हुआ। इसके बाद अगला जो खर्चा हुआ वो 13% यहां पे कन्वेंस पे हुआ, ठीक, यानी कि ट्रैवलिंग पे। 25% आपका हाउस रेंट पर गया, 25% जो है वो कहीं ना कहीं हाउस रेंट पे गया। मतलब टोटल कुल मिला के यदि हम देखें तो खर्च हो कितना गया, अगर इसको जोड़ा जाए तो यहां पर 12 प्लस 8 होता है 20, 20 में इस 25 को जोड़ोगे 45 आएगा, 45 में 13 जोड़ोगे तो 58% तो खर्च ही हो गया इसका व्यक्ति का, 58% पूरा का पूरा खर्च हो गया, बचा कितना? तो बचा 42%। कैसे निकाल दिया मैंने? अरे भाई यहां पर अगर ये इनकम 100% है, एक्सपेंडिचर 58 है, तो 100 में से 58 घटाओगे तो बाकी बचा हुआ से, सेविंग्स होगा 42%। अब इस 42% के अलावा बारे में यह दिया हुआ है कि ये व्यक्ति जो है कितना बचा रहा है, 20,790 बचा रहा है। आपको क्या बताना था, इसकी मासिक वेतन बतानी थी, मतलब 100% का मान बताना था। अगर 42% इतना है तो क्या आप 100% निकाल सकते हैं? यही तो हम अभी तक करते आ रहे हैं कि इतना प्रतिशत अगर इत, इत, इसका मान इतना है तो बाकी वाले percentage का मान क्या है। तो डायरेक्टली आप क्या करेंगे, 22,790 बटे 42 मल्टीप्लाइड बाय 100, इतना ही हमें यहां पर करना है और एग्जाम में ऐसे ही इसे सॉल्व करना है। ये सारी चीजें एक्सप्लेनेशन के तौर पे डायरेक्टली आप इस चीज को कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक। अब देखिए इसको कैलकुलेट करने जाओगे, 7 से यदि मैं काटूं तो 6 आ रहा है यहां पर, 7 से इसको काटूंगा तो 2 बार 14, फिर 67 आ रहा है तो 9 बार जाएगा 63 से, फिर 49 आ रहा है तो 70 बार जाएगा, मतलब इतना आ गया। अगर मैं इसे 6 से काटूं अब तो 4 बार 24 से कटेगा, 24 के बाद 5 आ रहा है 57, 57 को अगर 6 से काटा जाए तो 9 बार कटेगा, फिर 54 से 30 आ रहा है तो 5 बार कटेगा, मतलब 49500, मतलब 49,500 रुपया जो है इसका मासिक वेतन है, जो कहीं ना कहीं बी इस सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है, यहां पर बात समझ में आ गई कि कैसे हम इस सवाल को सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है। इस चीज को नोट करिए कि कभी भी इनकम बराबर एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग्स हो गया तो इनकम में से कुछ इनकम एक्सपेंस होता है तो बाकी क्या होती है, बचती है, ठीक है। इस तरीके से आपको ये सॉल्व करना है। इसमें भी अलग-अलग पैटर्न होता है, तो सारे पैटर्न मैं यहां पर अभी एक-एक करके आपको कवर करवा दूंगा। जैसे दिया हुआ है, a man spend 75% of his income, his income is increased by 20 percentage and expenditure is also increased by 10 percentage, then find the percentage increase in the savings. दिया हुआ है कि कोई व्यक्ति अपने आय का 75% भाग जो है वो खर्च करता है, उसकी आय में क्या है 20% की अगर ब-, बढ़ाई जा रही है और उसके खर्च को भी 10% बढ़ाया जा रहा है, तो बताइए कि उसके वेतन में कितने प्रतिशत का वृद्धि हुई, ये आपको यहां पर बताना है। तो देखिए हमें क्या पता है, हमें पता है भाई इनकम बराबर होता है एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग्स, ये हमें पता है। इसके बाद दूसरी बात हमें यह पता है कि अगर यहां पर 75% दिया हुआ है, मतलब अगर इसने 100 रुपया कमाया, 75 इसने खर्च किया होगा, क्योंकि सौ, 100 अगर कमा रहा है तो 75% खर्च था, तो बचा हुआ 25% जो है कहीं ना कहीं ये बचा रहा होगा। अब इसमें दिया हुआ है कि अगर उसकी आय को हम 20% बढ़ा देते हैं, आय में क्या कर रहे हैं 20%, इसका 20% बढ़ा दोगे आप, मतलब इसका 20% बढ़ाने का मतलब क्या है कि आप इसको 120 बना दोगे, ठीक है, इसका 120 बना देंगे हम, और इसके एक्सपेंडिचर को भी बढ़ाते हैं 10%। इसके 10% को बढ़ाने का मतलब क्या है, मतलब हम यहां पर साढ़े सात बढ़ा रहे हैं, सेवन पॉइंट फाइव, क्योंकि अगर यहां पे आपने बीस बढ़ाया और यहां पर आपका दस प्रतिशत ही बढ़ रहा है, साढ़े सात ही बढ़ रहा है, तो यहां पर इसको जोड़ने पर कुछ वैल्यू आ जाएगा एटी टू पॉइंट फाइव। मतलब आप ये बताइए कि आपने सेविंग्स को कितना बढ़ाया, आपको एक्चुअली प्रतिशत मान निकालना है, percentage इंक्रीज। तो percentage इंक्रीज निकालने का तरीका क्या है कि हम देखें कि इंक्रीज कितना हुआ डिवाइडेड बाय जो इनिशियल वैल्यू है मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड, यही होता है। तो आप खुद ही बताइए कि अगर हमने यहां पर इनकम को बढ़ाया बीस से, ठीक है, और इसके खर्च जो बढ़ी वो कहीं ना कहीं साढ़े सात रुपया से बढ़ी, तो सेविंग्स भी तो कहीं ना कहीं बढ़ना चाहिए, क्योंकि अगर ओवरऑल यहां पर तो साढ़े सात ही बढ़ रहा है, ओवरऑल यहां पे अगर बीस बढ़ रहा है, मतलब इसको आपने कितना बढ़ाया होगा, ट्वेल्व पॉइंट फाइव बढ़ाया होगा, साढ़े बारह। तो ऐसे देखिए कि इंक्रीज जो हुआ वो साढ़े बारह का हुआ, किसमें, तो पच्चीस में, मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड करने पर कहीं ना कहीं वैल्यू आ जाएगा, ये दो बार कटेगा तो कहीं ना कहीं पचास प्रतिशत जो है इस व्यक्ति का सेविंग्स बचत जो है वो बढ़ रहा है। बी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। I hope ये सवाल भी आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। यहां से दिया हुआ है राघव जो है spends 80% of his income, if his income increases by 12% and savings decreased by 10% then what will be the percentage increase in the expenditure. तो राघव अपने आय का 80% खर्च करता है, यानी कि आय जो है वो होती है व्यय प्लस बचत, जिसमें से अगर इसने 100 रुपया कमाया तो 80 रुपए जो है वो कहीं ना कहीं खर्च करेगा तो 20 रुपया बचाएगा। क्लियर। लेकिन यहां दिया हुआ है आय जो है उसमें दस प्रतिशत, बारह प्रतिशत की वृद्धि होती है, मतलब इसमें अगर ट्वेल्व percentage बढ़ाना है मतलब कि इस वैल्यू को आप 12 से बढ़ाएंगे। दूसरी बात कि अगर हम यहां पर बचत में 10% की कम करते हैं, कमी करते हैं, अगर आप इसमें 10% कम करेंगे, माइनस टेन परसेंट करेंगे, मतलब आप इस वैल्यू को 2 से घटा रहे हैं, 2 से घटा रहे हैं, ठीक है, समझिएगा इस बात को। अगर यहां पर ओवरऑल 12 से इंक्रीज हो रहा है, ये वैल्यू कहीं ना कहीं 2 से कम हो रहा है, मतलब कि ये वैल्यू क्या हुआ होगा, ये वैल्यू कहीं ना कहीं 14 से बड़ा होगा, क्योंकि 14 माइनस दो करने पर ही 12 आता है। या फिर ऐसे समझिए कि यहां पर अगर x का चेंज हुआ और यहां माइनस टू का चेंज हुआ, जो कि यहां ओवरऑल 12 का चेंज दे रहा है, तो x का वैल्यू क्या आएगा, 12 आएगा, अ, 14 आएगा, यानी कि प्लस में है, यानी कि इतने का इंक्रीज हो रहा है। अगर मैं यहां पर 80 को 14 से बढ़ा रहा हूं तो percentage इंक्रीज कितना हुआ, percentage इंक्रीज जो हुआ एक्सपेंडिचर में वो 14 का हुआ, डिवाइडेड बाय 80 मल्टीप्लाइड बाय 100। चार से काटने पर, अ, 20 से काटने पर यहां 4 यहां 5 आता है, मतलब कहीं ना कहीं वैल्यू जो है वो हो जाएगा 70 डिवाइडेड बाय 4, जो कि कितना आ जाएगा, सत्रह, सत्रह बार जाएगा आपका 68 से, दशमलव पांच आ जाएगा 2 के लिए, ठीक है। 17.5% जो है आपका इंक्रीज हो रहा है एक्सपेंडिचर में। तो इस तरीके के सवाल को आसानी से आप सॉल्व कर सकते हैं, डिपेंडिंग अपॉन जो इंफॉर्मेशन दिया उसको यूज करते हुए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे।
Income of Raju is twenty percentage more than the expenditure. If his income is increased by sixty percentage and expenditure is increased by seventy percent, then find the percentage, what percentage does his savings increase or decrease? यानी देखिए राजू की जो आय है उसके व्यय से 20% अधिक है। यदि उसकी आय को हम क्या कर रहे हैं 60% बढ़ा रहे हैं और व्यय को 70% की वृद्धि हो रही है, तो बचत में क्या होगा, बढ़ेगा कि कम होगा, ये हमें बताना है। तो इनकम जो है वो क्या है, एक्सपेंडिचर प्लस सेविंग्स। लेकिन अब यहां पर आपको इनकम डायरेक्टली नहीं दिया, बोल नहीं रहा है कि बताइए कि अगर उसने इतना परसेंट खर्च किया, ऐसे नहीं बोल रहा है। आपको बताया जा रहा है कि आय जो है वो 20% अधिक है। जब भी कोई वैल्यू किसी से 20% अधिक होती है तो ये हम जानते हैं कि 20% का मतलब होता है वन बाय फाइव। मतलब अगर ये वैल्यू 5 है, आय जो है, आय जो है वो 20% अधिक था किससे, एक्सपेंडिचर से। मतलब एक्सपेंडिचर को 5 देंगे तो इनकम इससे एक ज्यादा होगा, मतलब ये 6 हो जाएगा। यहां तक समझ में आ गया। अगर कोई व्यक्ति 6 रुपए कमा रहा है और 5 रुपए खर्च कर रहा है तो सेविंग्स 1 होगा। क्लियर? कैसे हम इसको बैलेंस कर रहे हैं, ये 5 था तो ये 6 था, मतलब अब हम यहां से ऐसे भी बोल सकते हैं कि 6 बराबर 5 प्लस 1 होगा, मतलब 1 उसकी बचत होगी। कैलकुलेशन को इजी करने के लिए मैं यहां पर 60, इसको 50 और इसको 10 कर दे-, कर लेता हूं, क्योंकि आपको यहां दिया हुआ है कि इनकम जो है वो कितने से बढ़ रहा है, 60% से। इसको 60% से बढ़ाना है, मतलब कितने से बढ़ाना, तो 36 से बढ़ाना है। दूसरी बात, इसको आप बढ़ा रहे हैं 70% से, प्लस 70% से हम इसको बढ़ा रहे हैं। 70% से बढ़ाने का मतलब 35 से बढ़ाना। अगर इसको आप 35 से बढ़ा रहे हैं, 70% है, मतलब आप खुद ही बताइए, अगर ये 36 यूनिट से बढ़ा और ये 35 यूनिट से बढ़ा तो बचा हुआ एक कहां से बढ़ेगा, वो बचा हुआ एक यहां से बढ़ेगा। अगर आप इसको एक बढ़ा रहे हैं मतलब percentage इंक्रीज ही होगा, इंक्रीज होगा मतलब डिक्रीज वाला वैल्यू तो गलत हो गया। और कितने से बढ़ाया तो एक से बढ़ाया, एक किस में बढ़ाया तो 10 में बढ़ाया, मल्टीप्लाइड बाय 100 करोगे तो कहीं ना कहीं यहां पर 10% इंक्रीज हो जाएगा। क्लियर है? तो सी जो है सवाल का सही उत्तर है यहां पर। तो ऐसे क्वेश्चंस के लिए भी तैयार रहिए जिसमें आपको इनकम और एक्सपेंडिचर के रेफरेंस में कुछ यहां पर, अ, वैल्यूज दिए हैं जिससे आप रेशियोज को बैलेंस करेंगे इस तरीके से, ठीक है। उसके बाद आपका सवाल अलग बन जाता है, जैसे कि यहां पर इनकम इंक्रीज हुआ और डिक्रीज हुआ, ये आपके प्रीवियस सवाल के जैसा ही है, बस यहां पर इनकम और एक्सपेंडिचर में कुछ रेशियोज दिए थे, उसको आपको बैलेंस करना आना चाहिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। A person after paying 10% tax spends 20% of the remaining on education and 25% of the remaining on food. After all this expenditure, he is left with 2700. Find his income. एक व्यक्ति ने के वेतन में से 10% कर चुकाने के बाद शेष का 20% शिक्षा में तथा शेष का 25% भोजन पर खर्च करता है। इन सभी खर्च होने के बाद अगर उसके पास सत्ताईस सौ रुपए बचते हैं तो बताना है कि व्यक्ति का वेतन कितना है। देखिए, मैं इस सवाल को एक लाइन में भी सॉल्व करके बताऊंगा, लेकिन एक लाइन के सॉल्यूशन के पहले आप इसमें समझिए हो क्या रहा है, क्योंकि इसके लैंग्वेज को समझना बहुत जरूरी है। ठीक है, मैंने आपको शुरुआती तौर पे एक फॉर्मूला लिख के बताया था जो इस तरीके के फॉर्मेट में होता है, A is equal to B plus C plus D plus E, इस तरीके से दिया हुआ है। कभी-कभी क्या होता है, ये जो बी है, सी है, डी है, डायरेक्टली आपके टोटल वैल्यू, टोटल वैल्यू मतलब कि किसके रेफरेंस में होता है, ये ए के रेफरेंस में दिया रहता है, ए के रेफरेंस में दिया रहता है। जैसे कि अभी थोड़ी देर पहले हमने एक सवाल देखा था कि 12% किसी पे, 25% किसी पे, 28% किसी पे, इस तरीके से उसको टोटल करके हमको बताना था। सेविंग्स यहाँ पे 20,790 ऐसा वाला डेटा एक क्वेश्चन था, तो उसमें जो है ये टोटल इसके रेफरेंस में था। लेकिन हर बार ऐसा नहीं होता। यहां पर आप देखेंगे रिमेनिंग का, रिमेनिंग का 20% बोल रहा है। रिमेनिंग का 20% का मतलब क्या होता है, जैसे कि अगर मैं आपसे इस एग्जाम्पल के जरिए समझाने की कोशिश करूं, जब भी आप यहां पर इस तरीके का शब्द देख लेते हैं शेष का, तो बहुत यहां पर आपको चौकन्ना रहना है कि जैसे ही आप यहां पर बी में कुछ वैल्यू दे देंगे तो सी का रेफरेंस जब रिमेनिंग से है तो रिमेनिंग का मतलब होता है कि ए माइनस बी करने के बाद जो वैल्यू बचा ये शेष है, क्योंकि ए में से बी को आपने डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, इसके बाद क्या बचेगा, तो ए माइनस बी बचेगा। इस रिमेनिंग का percentage आपको सी को देना है। फिर जैसे ही सी आ गया तो इसके बाद अगर सी को आप दे देंगे तो अब डी का रेफरेंस भी अगर रिमेनिंग से है तो A minus B minus C करने के बाद जो वैल्यू बचेगा उसमें आपका percentage बचेगा, बट percentage वैल्यू दिया रहेगा डी का। तो इस चीज को समझिए, जब शेष के बारे में दिया है तो आपको इस तरीके से सॉल्व करना है, अगर टोटल दिया है तो कोई टेंशन नहीं, आप डायरेक्टली इसका सब एक साथ ऐड करके निकाल सकते हैं। इस तरीके के सवाल में जहां रिमेनिंग है उसका भी शॉर्ट ट्रिक होता है, लेकिन उसको मैं लास्ट में बताऊंगा। पहले आपको नॉर्मल तरीके से समझिए कि क्या हो रहा है, क्योंकि कभी-कभी आपको जो है बीच के किसी वैल्यू का भी वैल्यू निकालने को कह देता है, तो वहां पर अगर डायरेक्ट शॉर्ट ट्रिक बताऊंगा तो हो सकता है आप फंस जाएंगे। ठीक है, चलिए, अगर एक व्यक्ति है उसका इनकम 100% था, ये इसका इनकम है, इसमें से क्या किया उसने, टैक्स दिया, टैक्स कितना दिया तो 10% का दिया, प्लस इसके बाद इसने क्या किया, स्पेंड किया रिमेनिंग एजुकेशन में, तो एजुकेशन में उसने कितना स्पेंड किया, एजुकेशन के लिए दिया हुआ है भाई कि 20% ऑफ द रिमेनिंग, यानी कि अब देखिए जब 10% उसने टैक्स पर दे दिया तो यहां पर जो रिमेनिंग बचा, रिमेनिंग कितना बचा, 90% बचा। इस 90% का 20% कह रहा है ये, 90% का 20% का मतलब कितना हुआ, ये हो गया 18%, मतलब 90% रिमेनिंग का 20 बोला तो शेष का 20% निकालोगे तो 18% आएगा, मतलब यहां एजुकेशन में 18% ही जाएगा। क्लियर? मतलब कि इस 100 में से 10% और 18% जा चुका है। इसके बाद जो तीसरा वैल्यू है, तीसरा वेरिएबल क्या है, तो तीसरा वेरिएबल है रिमेनिंग का एजुकेशन में देने के बाद बाकी खर्च जो है उसका फूड में है, और फूड में जब खर्चा करने की बारी आई तो फूड में कितना खर्चा हो रहा है, फूड में खर्चा हो रहा है यहाँ पर 25%। लेकिन जब 25% निकालने जाओगे तो ये भी आपको शेष का निकालना है। शेष का निकालने का मतलब 100 में से 10 और 18 गया तो 28% जा चुका है, बचा अब 72%। इस 72% का 25% आपको निकालना होगा और 72% का 25% 25/100 होता है, मतलब एक चौथाई। एक चौथाई का मतलब फिर से 18%, मतलब इस फूड में भी कहीं ना कहीं जो खर्च हो रहा है वो 18% का खर्च हो रहा है। ठीक है, इसके बाद जो होगा वो सेविंग्स होगी, इसके बाद जो होगा वो क्या होगा, सेविंग्स होगा। यहां से आप समझिए इस बात को। तो यहां से अब इस सेविंग्स के बारे में आपको क्या इंफॉर्मेशन दिया है कि सेविंग्स जो था वो 2700 रुपया था, रुपीज में 2700 है, रुपीज में कितना 2700। अब यहां से देखोगे तो 18 प्लस 18, 18 और 18 को जोड़ोगे कितना हो गया, 36 हो गया, 36 में 10 को जोड़ोगे मतलब ये जो टोटल खर्च है, ये जो टोटल खर्च है वो कितना है 46% का। मतलब जो सेविंग हो रहा होगा यहां पर वो कितना हो रहा होगा, 54% का हो रहा होगा। ठीक, तो आपको बताया गया कि भाई 54% है कितना, तो 2700, मतलब मैंने इसमें क्या मल्टीप्लाई किया, 50 मल्टीप्लाई किया। तो आपसे यही तो पूछ रहा है कि 100% का वैल्यू बताइए, 100% में भी 50 मल्टीप्लाई कर दोगे तो 5000 रुपया जो इसका वेतन हो जाएगा। ठीक है, तो कहीं ना कहीं सी जो है सवाल का सही उत्तर है। आशा करता हूं ये आपको समझ में आ गया होगा। अब मैं आता हूं शॉर्ट ट्रिक पे कि जब भी शेष वाला सवाल आया तो इसमें क्या शॉर्ट ट्रिक लगाना है ये मैं आपको बता देता हूं। ये भी बहुत आसान सी बात है कि सपोज करिए कि उसकी इनकम एक्स है, उसकी इनकम क्या है, एक्स है, इस एक्स का मान हमें निकालना है। सबसे पहली बात, अगर वो 10% का टैक्स दे रहा है, अगर वो 10% का टैक्स दे रहा है तो टैक्स देने के बाद उसके पास कितना बचेगा, 90%। तो इसका 90% बचा आफ्टर टैक्स। इसमें से यदि उसने 20% एजुकेशन पे दिया, अगर 20% एजुकेशन पे दिया तो अब बचा कितना, 20% देने के बाद 80% बचा, मतलब इस वैल्यू का 80% बचा। ये जो बचा ये शेष है, इस शेष में से अगर वो 25% दे रहा है खाने पर, अगर 25% दे दिया तो अब कितना बचा उसके पास, 75% बचा, तो यहां पर अब 75% बचेगा। मतलब ये जो बचा हुआ है इसका वैल्यू 2700 का है। ये इसका शॉर्ट ट्रिक हो गया एक लाइन वाला। ठीक, चलिए अब शॉर्ट ट्रिक लगाना है तो वो भी सीख के रखना जरूरी है कि कहां कहां लगाना है। ये सारे percentage के जगह पे मैं क्या कर सकता हूं, बटे सौ लिख सकता हूं, बटे सौ लिख सकता हूं, बटे सौ लिख सकता हूं। ये क्या है, 3/4 है, ये क्या है, 4/5, और ये है 9/10। ठीक है, अब बहुत आसान सी बात है इसका कैलकुलेशन, नौ इंटू तीन जो है कहीं ना कहीं 27 होता है, तो 9 और 3 जो है, यहाँ 9 था यहाँ 3 था, और ये 27 था, तो 9 3 और 27 को मैंने काट दिया, ठीक है। अब इसके बाद ये जो 4 है ये 4 और 4 कट जाएंगे, यहां पर बचा हुआ है एक 5 और एक 0, मतलब ये 50 और ऊपर 100 को मल्टीप्लाई करने पर कहीं ना कहीं 5000 आएगा। यही कहीं ना कहीं हमारा उत्तर है। तो ये ज्यादा तेज तरीका है, लेकिन इसके पीछे की कहानी भी समझना जरूरी है, क्योंकि कभी-कभी आपसे ये भी पूछ, पूछ लेता है एग्जाम में कि बताइए भाई उसने शिक्षा पे कितना खर्च किया, तो उसमें उस केस में आपके पास एक बार ये एक्स निकालने के बाद शिक्षा तक फिर से जाना पड़ेगा कि शिक्षा जो है वो कितना होगा, इतना खर्च होने के बाद, इतना खर्च होने के बाद शिक्षा में इसका 20%, ठीक है, इसका 20% जो है वो शिक्षा का है, तो 5000 का 90% का 20% निकालोगे तो शिक्षा का खर्च निकल के आएगा, ठीक है। चलिए, a man spent seven point seven and a half percentage of his money. After spending 75% of the remaining he had left with 350, then find how much money did he have. एक व्यक्ति अपने सात बटे सेवन पॉइंट फाइव percentage का खर्च करता है और शेष का 75% खर्च करने के बाद उसके पास 370 बचा, तो बचाई, बताइए उसके पास पैसे कितने थे। देखिए भाई, यहां पर हमें पता है कि ढाई percentage जो है वो क्या है, वो वन बाय फोर्टी होता है। अगर मुझे सेवन पॉइंट फाइव percentage चाहिए तो कहीं ना कहीं वो इसका 3 गुना है, मतलब इसका तीन बटे चालीस, मतलब ये जो है कहीं ना कहीं तीन बटे चालीस होता है हिस्सा। तो अगर ये अपने सेवन पॉइंट फाइव परसेंट खर्च कर रहा है तो उसके पास बचेगा कितना, एक माइनस तीन बचे, एक माइनस तीन बटे चालीस बचेगा। बात समझ में आ रही है? अगर वो अपने सेवन पॉइंट फाइव परसेंट यानी तीन बटा चालीस खर्च कर रहा है तो चालीस में तीन खर्च किया तो चालीस में बचा कितना, एक माइनस तीन बटे चालीस यानी थर्टी सेवन बाय फोर्टी, इतना बचा। इसमें से वो सेवेंटी फाइव परसेंट खर्च कर रहा है। अब सेवेंटी फाइव परसेंट का मतलब आप लोग जान ही चुके हैं थ्री फोर्थ होता है। अगर थ्री फोर्थ खर्च कर रहा है तो बचाएगा कितना, one minus three by four यानी एक चौथाई। इसका वैल्यू दिया हुआ है तीन सौ सत्तर, तो बताइए कितना आसान सी बात है इसको सॉल्व करना। सैंतीस जो है इसको काटेगा दस बार, तो x जो है कहीं ना कहीं एक सौ साठ इंटू दस होगा यानी सोलह सौ रुपया हो जाएगा x का मान। बी जो है सवाल का सही उत्तर। क्लियर है? ठीक है, आशा करता हूं ये चौवालीस नंबर का सवाल भी आपको समझ में आ गया होगा। इसके बाद हम नेक्स्ट जो क्वेश्चन है जो कि आपके वोट से रिलेटेड है और इलेक्शन से रिलेटेड है, इसके एक दो सवाल हम देख लेते हैं यहां पर। जैसे कि फॉर एग्जांपल एक सवाल मैं देख लूंगा, यहां पर दिया हुआ when two where two candidate candidates दिया हुआ है, दो कैंडिडेट्स के बारे में दिया हुआ है कि in an election one got thirty nine percentage of the total votes and lost by two thousand six hundred forty, then find the total votes. एक चुनाव में दो उम्मीदवार हैं, हारने वाले उम्मीदवार को कितना मिला तो थर्टी नाइन percentage वोट प्राप्त किए और वो टू थाउजेंड सिक्स हंड्रेड फोर्टी वोट से हार गया, तो कुल वोट्स की संख्या क्या है बताना। मतलब देखिए बहुत ही सिंपल से सवाल है ये। टोटल वोट्स जो है टोटल वोट्स जो होता है वो क्या है, एक विनर को मिलेगा तो दूसरा लूजर को मिलेगा, और हारने वाले व्यक्ति को कितना मिला, 39% वोट मिला। मतलब सपोज करिए कि अगर 100% वोट्स यहां पर टोटल वोट्स है, अगर लूजर को मिला यहां पर इतना, तो बताइए कि विनर को कितना मिलेगा, विनर को बचा हुआ 61% मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए, ठीक। मतलब यहां पर 40 में 21 ज्यादा, यहां पर सॉरी 50 में यहां पर 11 ज्यादा, 50 में यहां पर 11 कम, मतलब टोटल जो डिफरेंस है वो 22% का है। इस 22% का वैल्यू जो दिया हुआ है वो दिया हुआ है 2640 वोट्स, मतलब कहीं ना कहीं यहां पर का 120 गुना हो रहा है ये। अगर 120 से मल्टीप्लाई करेंगे तो कहीं ना कहीं यही वैल्यू आएगा 2640। तो टोटल वोट्स आपसे पूछ रहा था तो 100% वोट्स है, इसमें भी मुझे 120 मल्टीप्लाई करने पर जो टोटल वोट्स आएंगे वो कहीं ना कहीं कितना आ जाएगा, तो 12,000 वोट्स आ जाएंगे, ठीक 12,000 जो है ये कुल वोट्स हो जाएंगे यहाँ पे। बी क्लियर है, बात समझ में आई। इसमें भी अगर आप देखेंगे तो ए बराबर बी प्लस सी वाला फॉर्मूला लग रहा है, तो टोटल वोट्स का भी अगर हम देखें तो गहराई से अगर इस बात को समझेंगे तो यहां भी कहीं ना कहीं A is equal to B plus C वाला फॉर्मूला है, जिसमें सी के बारे में 39% दिया था टोटल वोट्स का, तो यहां पर बी को कितना मिलेगा, ये कहीं ना कहीं हमें यहां पर इस तरीके से सॉल्व करना है। चलिए एक आखिरी सवाल मैं लेता हूं यहां पर, जो कि है आपका there were two candidates in an election, one got 65% of the total valid votes and 40% of the votes were invalid, then total votes are, uh, 40,000, find how many votes did the other person get. एक चुनाव में एक उम्मीदवार है, उस उम्मीदवार को कुल वैध वोट्स का 65% वोट प्राप्त होता है, 40% वोट अवैध करार दिए गए, तो आपको बताना है कि यदि कुल वोट्स 40,000 थे तो दूसरे कैंडिडेट को कितना मिला। देखिए कहानी कुछ इस तरीके से होती है, टोटल वोट्स, ठीक है, टोटल वोट्स है, इसमें से कुछ इनवैलिड है, बचे हुए वैलिड होंगे। इस वैलिड वोट में से एक कैंडिडेट को जो जीत, जीता उसको मिलेगा, ए को मिलेगा और दूसरे को बी को मिलेगा, ठीक है। अब देखिए समझिएगा यहां से, लैंग्वेज ऑफ द क्वेश्चन आपको समझना जरूरी है। सबसे पहली बात, आपको तो टोटल वोट्स यहां पे दे ही दिया कि ये कितना था, 40,000 वोट्स थे, और बोल रहा है कि इसमें से इनवैलिड वोट्स जो है 40% इनवैलिड है, मतलब इसका 40% इनवैलिड है। अगर इसका 40% इनवैलिड है तो इसका 60% जो है वो वैलिड होंगे। क्लियर। अब इसके बाद बोल रहा है one got 65% of the total valid votes. इस स्टेटमेंट को थोड़ा गौर से समझिएगा, 65% किसका, तो टोटल वैलिड वोट्स का मिला, ठीक है। ये 65% वोट किसके, वैध वोट के प्राप्त हुए, मतलब अब ये 65% आप इस 40,000 का निकालने की गलती मत करना, पहले आपको निकालना होगा 40,000 का 60%, तो 40,000 का 60% निकालोगे जो कि क्या है, वैलिड वोट्स है, ठीक है। क्वेश्चन का लैंग्वेज समझने की कोशिश करिए कि अगर इनवैलिड वोट 40 percentage है तो 40% हटा दोगे तो बचे हुए 60% वैलिड होंगे। इस वैलिड वोट में से, इस वैलिड वोट में से आपको दिया हुआ है कि 65% वोट एक ने प्राप्त किया, मतलब इस 65%, अगर एक व्यक्ति ने 65% प्राप्त किया, मतलब इन दोनों कैंडिडेट्स में से एक ने 65% किसका प्राप्त किया तो वैलिड वोट्स का, तो बाकी बचे हुए ने 35% प्राप्त किए होंगे किसके, वैलिड वोट्स के, इस वैलिड वोट्स का प्राप्त किया होगा। क्लियर? तो पहले तो आपको यह देखना था कि 60% जो है वो वैलिड वोट्स है और इसका भी आपको 35% निकालना है क्योंकि 65% निकालने को नहीं कहा गया। दूसरे कैंडिडेट ने कितने लाए, तो दूसरे कैंडिडेट ने इसका 35% लाया, इसका 35%। क्लियर? तो यहां से अब इसका वैल्यू आपको अच्छे से समझना है कि वैल्यू कितना होगा। तो देखिए आप जानते हैं कि इस percentage और percentage को हटाऊंगा तो कहीं ना कहीं यहां पर जो वैल्यू आएगा वो बटे में 100 और बटे में 100 आ जाएगा। क्लियर? अब इसको सॉल्व करना आसान सी बात है। दो जीरोस यहां पे, दो जीरोस यहां पे, इन चारों को काट देंगे। 4 को यदि मैं 35 से मल्टीप्लाई करूं तो 60 और यहां पे 70 और यहां पर, अ, 140 आएगा। 14 इंटू छह करने पर कहीं ना कहीं 84 होता है और आगे यहाँ दो जीरोस है तो दो जीरोस लग जाएंगे, मतलब 8400 वोट्स जो है दूसरे कैंडिडेट्स को मिलेंगे। ठीक है, चलिए अब मैं इस वीडियो को यहाँ पे रोकता हूं। जैसे कि मैंने आपको शुरुआती तौर पे बताया था कि मैं यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट सवाल आपके एग्जाम से रिलेटेड कराऊंगा, तो आशा करता हूं आपको सारे सवाल समझ में आए होंगे। ठीक है, वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, क्योंकि आपके लाइक से हमारा मोटिवेशन बढ़ता है और हम आपको और अच्छा कंटेंट प्रोवाइड कराते हैं। ठीक है, तो चैनल में अगर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं ताकि सारे नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे percentage के पार्ट 3 के साथ, जिसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट जो कि सक्सेसिव percentage चेंज है वो बचा हुआ है, उसको भी मैं वहां कवर करूंगा। और ये सक्सेसिव percentage चेंज बहुत इंपॉर्टेंट है आपके कैलकुलेशंस को तेज करने के लिए, क्योंकि कहीं ना कहीं इसका यूज मैं करूंगा आगे चल के कंपाउंड इंटरेस्ट में, जो कि आपके कंपाउंड इंटरेस्ट के क्वेश्चन को बहुत आसानी से सॉल्व कर लेता है। तो उसके लिए भी आप थोड़ा सा वेट करिए। नेक्स्ट वाला जो है अभी percentage में सक्सेसिव percentage चेंज को पहले अच्छे से समझिए कि होता क्या है। चलिए, थैंक यू सो मच, इस वीडियो में इतना ही।